पसीना लगातार बहने वाला, और ध्यान रखिए जो पानी से नहाएगा वो केवल लिबास बदलेगा और जो पसीने से नहाएगा वो इतिहास रचेगा। महादेव की सौगंध, मुकाबला टक्कर का होने वाला है। कामयाबी दोस्तों हाथों की लकीरों में नहीं, माथे के पसीने में होती है। करंट अफेयर्स का सुपड़ा साफ करने वाला हूं। स्टार्ट। हेलो नमस्कार, गुड इवनिंग मेरे से से उत्कर्ष परिवार में आप सभी का दिल खोलकर स्वागत है। लग चुकी है तलब मंजिल की, अब खुद को आग में झोंकना होगा। ये ठोकरे कहती है मारा जाएगा, हौसला कहता है देख लेंगे। तो खाकी सीरीज के एपिसोड नंबर दो में आप सभी का स्वागत है। पहला एपिसोड आपने ध्यान से सुना था, सेकंड एपिसोड को भी आपको पूरे ध्यान से सुनना है। हर सवाल आपके एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण होने वाला है। बिल्कुल प्रिया भंवर, नीलेश, राम, राजू, अनिल, विजय, लक्ष्मण, सभी का स्वागत है। बहुत सारे क्वेश्चन कराने वाला हूं, बहुत सारा पोस्टमार्टम करने वाला हूं। ध्यान से सवाल को देखना है। कोई भी सवाल आपके एग्जाम के हिसाब से महत्वपूर्ण बन सकता है, आपके एग्जाम में छप सकता है। कोई भी तैयारी कर रहे हो, जहां भी जीके जीएस आती है वहां क्लास आपकी महत्वपूर्ण होने वाली है। चलिए शुरुआत करते हैं। उल्फत की जंजीरों से क्या डरना, अपनी ही तकदीरों से क्या डरना, जब खुद पर हो भरोसा तो हाथों की लकीरों से क्या डरना। जब खुद की मेहनत पर अगर आपका भरोसा है तो फिर रसगुल्ला यहाँ क्या लिखा हुआ है, क्या करें इस बात का, अपनी मर्जी से अपनी मेहनत से जो चाहेंगे वो यहाँ पर 2024 में लिख कर छोड़ेंगे। चलिए question number first khakhi series episode number 2 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके सामने। बुद्ध चरित के लेखक अश्वघोष जो है किस कुषाण राजा के दरबार में दार्शनिक थे? सवाल आपसे ये पूछ रहा है जो अश्वघोष हैं वो किसके दरबार में थे, सवाल ये है, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक हर्षवर्धन के दरबार में थे, ऑप्शन नंबर बी कुजुल कडफिसस के, option number C Kanishka first के, ऑप्शन नंबर डी दंती दुर्ग जो है किसके दरबार में थे, सवाल आपसे यहां पर ये, ठीक है। पहली बात दोस्तों पूछूं आपसे, अश्वघोष जो है, अश्वघोष पूछे आपसे कि भाई साहब इन्होंने कौन सी पुस्तक लिखी है, बुद्ध चरित लिखी है। ये बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, इसको भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो अश्वघोष की रचना कौन सी है, बुद्ध चरित आपकी रचना है, नोट करना, ठीक है। अब दोस्तों सवाल पूछे आपसे अश्वघोष जो है, यह लिखना, यह लिखना, यह चौथी जो बौद्ध संगति है उसके उपाध्यक्ष थे, ठीक है। चौथी जो बौद्ध संगति होती है इसके उपाध्यक्ष थे, ये भी आपको याद होगा, ठीक है। पहली बात दोस्तों यह बौद्ध संगति कहां पर होती है रसगुल्ला, यह आपके कुंडलवन कश्मीर जो है यहां पर होती है, ये भी आप याद कीजिए। कहां पर होती है, कश्मीर के अंदर होती है। अरे किसके काल दोस्तों छापना, काल किसका है, यह जो काल था लिखना आपके किसका है, कनिष्क का काल है, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। और अगर पूछे आपसे इसके अध्यक्ष कौन थे आपके, इसके जो अध्यक्ष हैं वसुमित्र साहब इसके अध्यक्ष थे, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इस बौद्ध संगति में छापना, यहाँ पर जो बौद्ध धर्म है वो दो भाग में डिवाइड हो जाता है आपके, एक महायान और एक छापना सो, एक महायान और एक कौन सा हो जाता है, एक हीनयान जो है, इन दो भाग में डिवाइड आपका हो गया, ठीक है। ये आपको नोट करना है। तो हमारे सवाल का आंसर दोस्तों ये हो गया यहाँ पर कि इसका answer option number C Kanishka first इसका ठीक आंसर है। अगर पूछूं आपसे यह कौन सा वंश है आपके, यह रसगुल्ला वंश पूछे आपसे कौन सा वंश है, यह वंश है कुषाण वंश। कौन सा वंश है, यह कुषाण वंश है, ये भी आपको नोट करना है भाई। वंश कौन सा है, वंश हो गया आपका कुषाण वंश, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। वंश कौन सा रसगुल्ला, यहाँ वंश पूछूं आपसे कौन सा है, एक सेकंड रुकिएगा, यहाँ वंश जो है कौन सा आपका, यहाँ <coughs> यहाँ जो वंश है नोट करना, यह कुषाण वंश है, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। वंश कौन सा हो गया, वंश आपका कुषाण वंश हो गया है। एक सेकंड, एक सेकंड रुक जाइए, बस फोन को साइलेंट कर देता हूं। ये जो वंश कौन सा हो गया, वंश आपका कुषाण वंश हो गया, इसको आपको ध्यान रखना है। और अगर पूछो कुषाण वंश जो है इसका फाउंडर कौन आपके छापना, अरे कुषाण वंश आगे लिखो, ठीक है, लिखो कुषाण वंश जो है, कुषाण जो वंश है इसके बारे में सारी जानकारी आप नोट कर लो, ठीक है। लिखिएगा कुषाण वंश का फाउंडर कौन है, संस्थापक कौन है इसका, नोट करना दोस्तों कौन है, कुजुल कडफिसस जो है इसका, कुजुल कडफिसस छापना ये इसके फाउंडर है, ठीक है। कुजुल कडफिसस छापना ये इसके फाउंडर हैं, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। अगर आपसे ये पूछ ले कि भाई साहब इन्होंने इन्होंने कौन से आपके, इन्होंने तांबे के सिक्के चलाए थे, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। इन्होंने तांबे के सिक्के चलाए, ये भी आप छापना। अगर आपसे पूछे कि भाई सोने के सिक्के जो हैं वह सर्वाधिक जो है पूछूं आपसे सर्वाधिक जो है किसके काल में चले थे आपके, वो कुषाण वंश में चलते हैं, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। तो सोने के सिक्के सर्वाधिक कहां पर चलते हैं, कुषाण वंश में चलते हैं, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। अगर आपसे पूछे भाई साहब इसकी दो तो राजधानी पूछूं आपसे, इसकी दो राजधानी थी इस वंश की, एक तो कौन सी, एक तो पेशावर राजधानी थी इसकी, और एक राजधानी छापना कौन सी है, एक मथुरा इसकी राजधानी है, ये भी आपको नोट करना है। इसकी दो राजधानी है ना, इस वंश की दो राजधानी है, पेशावर राजधानी थी इसकी और मथुरा राजधानी है, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। अगर आपसे ये पूछे कि यहां पर दोस्तों यहां का फेमस शासक पूछूं आपसे कौन है, वो है कनिष्क फर्स्ट छापना। यहां का फेमस शासक जो है वो ये थे, इनका नाम भी आपको नोट करना है, ठीक है। यह गद्दी पर तो कब बैठते हैं, यह गद्दी पर 78 जो ईस्वी है इसमें बैठते हैं। और इसी टाइम क्या स्टार्ट हो, इन्होंने शकों को हराया था आपके, किसको हराया इन्होंने, शक को हराया था, नोट करना। और इसी टाइम पर क्या स्टार्ट हुआ है, इसी टाइम पर आपका शक संवत स्टार्ट हुआ है, ये भी आपको नोट करना है, जो कि चैत्र महीने से स्टार्ट होता है, ये भी आप यहां पर ध्यान रखिए, ठीक है। तो नोट करना, शक संवत पूछे आपसे कब स्टार्ट हुआ है, नोट करना 78 ईस्वी में स्टार्ट हुआ है। क्यों दोस्तों, आपके इसी टाइम आपके जो कनिष्क हैं इन्होंने शकों को हराया था, ये भी आपको यहां पर नोट करना है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर आपसे पूछ ले इनके दरबार में पूछे दोस्तों आपसे, इनके दरबार में कौन कौन थे, चरक साहब थे इनके दरबार में। चरक पूछूं आपसे, यह चिकित्सक है रसगुल्ला, कौन डॉक्टर साहब है हमारे, चरक साहब जो है राजवेद थे, चिकित्सक थे, इनका नाम नोट करना। एक अश्वघोष जो है वो इनके दरबार में थे, अभी हमने पढ़ा दोस्तों। और एक नागार्जुन जो है वो भी इन्हीं के दरबार में, इन्हें बोलते हैं भारत का आइंस्टीन, क्या बोलते हैं इन्हें, भारत का आइंस्टीन कहते हैं, ये भी आपको यहां पर ध्यान रखना है, ठीक है। इन्हें क्या बोलते हैं, इन्हें भारत का आइंस्टीन कहते हैं, ये भी आप नोट कर लीजिए। ये सारे सवाल कहीं ना कहीं एग्जाम में भिड़ने वाले हैं आपके सामने। अगर आपसे ये पूछे कि गंधार शैली पूछूं आपसे, गंधार शैली और नोट करना मथुरा शैली जो है, इनको मथुरा शैली जो है नोट करना, इनको संरक्षण देने वाले कौन कौन थे, इनको संरक्षण देने वाले पूछूं आपसे, वो भी कनिष्क साहब थे, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इन्होंने संरक्षण दिया, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ये सारे सवाल आपके सामने यहां पर हो चुके हैं। हमारा आंसर क्या हो चुका, हमारा आंसर ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो चुका है। अरे दंती दुर्ग पूछूं आपसे, याद करो रसगुल्ला, ये पूछूं आपसे किसके, राष्ट्रकूट वंश, किसके, राष्ट्रकूट जो वंश है इसके फाउंडर कौन है, दंती दुर्ग साहब जो है राष्ट्रकूट वंश के फाउंडर है, ठीक है। हर्षवर्धन पूछो दोस्तों आपसे, इनके दरबार में कौन थे आपके, बाणभट्ट जो है, बाणभट्ट छापना सो, बाणभट्ट जो है इनके दरबार में थे। और बाणभट्ट की रचना पूछे आपसे, अरे बाणभट्ट जो है इनकी रचना पूछूं आपसे लिखना कादम्बरी, कौन सी जो कादम्बरी छापना, कादम्बरी जो है वो इनकी रचना है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो बाणभट्ट हर्षवर्धन दरबार में थे, कादम्बरी उनकी रचना, ये भी नोट करना दोस्तों। अगर पूछूं आपसे दंतीदुर्ग पूछे आपसे, राष्ट्रकूट वंश हो गया, राष्ट्रकूट वंश के बड़े फेमस शासक कौन आपके, कृष्ण फर्स्ट साहब थे। और अगर पूछूं आपसे इन्होंने निकला, इन्होंने एलोरा का जो कैलाश मंदिर है इसका निर्माण कराया, ये भी आपको यहां पर ध्यान रखना है, ठीक है। एलोरा कैलाश मंदिर पूछूं आपसे, निर्माण कराने वाले कौन थे? कृष्ण फर्स्ट थे और राष्ट्रकूट वंश है। दंती दुर्ग आपके इसके हेड है, ये भी आपको संस्थापक थे इसके, नोट करना ना। हमारा आंसर ऑप्शन नंबर सी हो गया है, कनिष्क फर्स्ट हमारा ठीक आंसर हो गया है, ये भी आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़िएगा, लोकसभा में खालिस्तान सीटें अनुसूचित जाति के मेंबर्स के लिए आरक्षित हैं। चार ऑप्शन आपके सामने, 80 सीट है, 84 सीट है, 47 सीट है, 31 सीट है। सवाल आपसे यहां पर यह पूछ रहा है। अरे याद करो भाई साहब, अगर दोस्तों आपसे पूछूं आपसे, और याद करो आपके संसद पूछूं आपसे, इसका आर्टिकल कौन सा है? 79 इसका आर्टिकल नोट करना। संसद का आर्टिकल कौन सा? 79 हो गया। संसद में कौन कौन शामिल है? लोकसभा शामिल है, राज्यसभा शामिल है और राष्ट्रपति भी शामिल है, ठीक है। नोट करना, संसद के हाउस पूछे आपसे दो हाउस हैं, लेकिन अगर पूछूं आपसे संसद के अंदर कौन कौन शामिल है, इसके भाग कितने नोट करना, इसके तीन भाग हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। अगर पूछे आपसे आर्टिकल इक्यासी लोकसभा का हो गया और आर्टिकल 80 छापना आपके राज्यसभा का हो गया, ठीक है। आर्टिकल 80 राज्यसभा, आर्टिकल इक्यासी आपका लोकसभा हो गया। अगर आपसे पूछो दोस्तों लोकसभा के बारे में पूछे, नोट करना, अगर पूछे आपसे यहां पर, यहां पर दोस्तों, यहां पर आर्टिकल नंबर 330, क्या आर्टिकल नंबर 330 कहता है कि यहां पर जो एस सी एस टी है इनकी सीट रिजर्व होने वाली है। एससी की पूछूं आपसे 84 सीट दोस्तों आपके और एसटी छापना 47 सीट यहां पर रिजर्व होंगी। तो आर्टिकल नंबर कौन सा? आर्टिकल नंबर 330 है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आर्टिकल नंबर 330 है। अगर पूछे आपसे एससी की सीट 84 सीट है, एसटी की सीट पूछूं आपसे 47 सीट है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आर्टिकल दोस्तों 331 पूछे आपसे लिखना, आर्टिकल नंबर 331 पूछूं आपसे, अरे याद करो दोस्तों, याद करो, याद करना आपके, अरे एंग्लो इंडियन, एंग्लो इंडियन के लिए दो सीट रिजर्व होंगी, ऐसा इसमें लिखा हुआ था। एंग्लो इंडियन के लिए दो सीट रिजर्व होंगी, ऐसा इसमें लिखा हुआ था, पर अभी हाल ही में इसको समाप्त कर दिया है 104वां संविधान संशोधन द्वारा, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। अगर कभी सवाल पूछ लें आपसे, एंग्लो इंडियन की जो सीट रिजर्व थी वो समाप्त हो चुकी है और कौन सा अमेंडमेंट है, 104 आपके 104 अमेंडमेंट है, ये भी आपको यहां पर नोट करना है। महत्वपूर्ण सवाल आपके लिए बनने वाला है। अभी हाल ही में रद्द हो चुका है, अमेंडमेंट का नाम आपके सामने यहां पर है, संशोधन आपके सामने यहां पर लिखा हुआ है, ठीक है। अगर पूछूं दोस्तों आपसे, यहां पूछे आपसे कि भाई यहां पर, यहां पूछूं आपसे, यहां पर सर्वाधिक जो सीट है वो किस राज्य के पास में छापना, वह है उत्तर प्रदेश के पास में। 80 सीट यहां पर किसकी है, लोकसभा की सीट 80 जो है वो केवल यूपी के पास में, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। अभी दोस्तों हाल ही में क्या हुआ है, अभी हाल ही में पूछा आपसे, लिख लो एक सवाल और लिख लो, यहां पर इलेक्शन कैसा होता है, डायरेक्ट इलेक्शन होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। मतलब आपका प्रत्यक्ष चुनाव होता है, ये भी आपको नोट करना है। मतलब आप और मैं लोग वोट डालते हैं एमपी के लिए, वो भी आपको छापना है, ठीक है। यहाँ की उम्र पूछूं आपसे ना, यहाँ की एज कितनी होती है, यहाँ की एज जो मिनिमम है वो 25 वर्ष चाहिए, ये भी आपको छापना है। मिनिमम एज पूछूं आपसे 25 वर्ष चाहिए और 5 वर्ष कार्यकाल होता है, ये भी आपको यहां पर नोट करना है। कितना, 5 वर्ष कार्यकाल है, ये भी आप छाप लीजिए, ठीक है। अगर पूछो दोस्तों आपसे पहली लोकसभा पूछूं आपसे, पहली लोकसभा जो है यह कब स्टार्ट होती है, तेरह मई, तेरह मई उन्नीस सौ बावन को पहली लोकसभा स्टार्ट हुई थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। कौन सी तारीख है, थर्टीन मई, कौन सा आपके तेरह मई छापना, तेरह मई जो है तेरह मई उन्नीस सौ बावन को पहली लोकसभा बैठती है, ये भी आपको यहां पर नोट करना है। अगर आपसे पूछ ले, अगर आपसे पूछे कि भाई अविश्वास प्रस्ताव पूछूं आपसे, अविश्वास प्रस्ताव जो है नॉन कॉन्फिडेंस मोशन पूछूं आपसे, यह कहां पर दोस्तों आता है, यह केवल लोकसभा के अंदर आता है छापना, और इसके लिए 50 एमपी जो है इनका समर्थन चाहिए, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर पूछूं आपसे धन विधेयक पूछे आपसे पहली बार छापना, तो पहली बार जो है किस आपके हाउस में आएगा, यह पहली बार केवल और केवल लोकसभा में आने वाला है। और कोई विधेयक, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इस बात की पुष्टि कौन करेगा, लोकसभा जो अध्यक्ष होते हैं, स्पीकर साहब होते हैं, वो इस बात की पुष्टि करने वाले हैं। अगर आपसे ये पूछ लूं भाई साहब, भारत के पहले लोकसभा स्पीकर कौन छापना, वो है जी बी मावलकर छाप जो है, ये भारत के पहले लोकसभा स्पीकर हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। और अगर पूछे आपसे वर्तमान कौन छापना, अरे सत्रहवीं जो लोकसभा नोट करना है इसके कौन है, इसके ओम बिरला साहब हैं, ये भी आपको यहां पर ध्यान रखना है, ठीक है। ये सारे सवाल एग्जाम में आपसे पूछ सकता है। अगर आपसे कभी ये पूछ ले कि भाई जो ज्वाइंट सिटिंग होती है इसके अध्यक्ष कौन होते हैं आपके, वो भी यही होते हैं, ठीक है। ज्वाइंट सिटिंग के अध्यक्ष पूछूं आपसे, वो भी स्पीकर साहब होते हैं। और आर्टिकल पूछे कौन सा है, आर्टिकल नंबर 108 है, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। आर्टिकल नंबर 108 है, ये भी आपको नोट करना है। ज्वाइंट सिटिंग को बुलाने वाला कौन है, राष्ट्रपति साहब है। ज्वाइंट सिटिंग के अध्यक्ष कौन होते हैं, वो आपके कौन होते हैं, नोट करना, लोकसभा स्पीकर उसके अध्यक्ष होते हैं। ये दोनों पॉइंट आपको ध्यान रखना है। अभी दोस्तों हाल ही में क्या हुआ है, अभी हाल ही में हमारा नया पार्लियामेंट हाउस बना है। अभी हाल ही में हमारा जो नया पार्लियामेंट हाउस है वो बनकर तो तैयार हो चुका है। यहां पर लोकसभा भी है, यहां रसगुल्ला राज्यसभा भी है। इसकी क्षमता पूछूं आपसे, यहां पर ट्रिपल एट सीट है दोस्तों, और यहां पूछे कितनी है, यहां पर आपके थ्री एट फोर सीट है। अगर आपसे पूछ ले लोकसभा की थीम पूछूं आपसे, इसकी थीम क्या है छापना, इसकी थीम हमारा मोर है, नोट करना। लोकसभा की थीम क्या है, मोर, ध्यान रखना, महत्वपूर्ण सवाल रसगुल्ला।
अरे लोकसभा की थीम पूछूं आपसे मोर है, और राज्यसभा थीम पूछूं क्या आपके, ये कमल का फूल क्या है, कमल का फूल है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। लोकसभा की थीम पूछे आपसे मोर है, राज्यसभा थीम पूछूं आपसे कमल है, ये दोनों पॉइंट भी आपको ध्यान यहां पर रखना है। हर सवाल को कवर करने की पूरी कोशिश मेरी यहां पर। और ये कब शुरू होता है नोट करना, 28 मई को शुरू होता है ये, 28 मई 2023 को वीर सावरकर जी, किसका, वीर सावरकर इनका हैप्पी बर्थडे था। और इसका वास्तुकार पूछे कौन है, बिमल जालान। कौन है, बिमल जालान पूछूं आपसे, ये इनका वास्तुकार है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और पूछूं आपसे प्रोजेक्ट कौन सा आपके, सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट है, ये भी आप यहां पर नोट कर लेना, ठीक है। ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है, एग्जाम के हिसाब से महत्वपूर्ण बनने वाली है। हमारा आंसर हो गया, हमारा आंसर छापना। एससी की सीट पूछूं आपसे, एससी की सीट 84 है, और जो एसटी की सीट छापना कितनी है वो 47 है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एससी फोर, एससी की सीट 84 है, एसटी की सीट 47 है, नोट कर लेना। ट्रेन टू पाकिस्तान उपन्यास पूछे आपसे, लिखने वाला कौन सा, अरे बिमल पटेल है ना, बिमल जालान मतलब बिमल पटेल करना है इसको ना, बिमल पटेल करो इसको, बिमल पटेल करना। बिमल जालान तो हमारे गवर्नर रहे हुए हैं ना, सॉरी है ना, बिमल पटेल कीजिएगा इसका, ठीक है। ट्रेन टू पाकिस्तान उपन्यास पूछूं आपसे, लिखने वाला कौन है, चार नाम यहां पर है, ये चारों नाम एग्जाम में घुमा घुमा कर पूछता है आपसे, चारों नाम आते हैं, अरुंधति रॉय, सलमान रुश्दी, अरविंद अडिगा, खुशवंत सिंह। इन चारों की बड़ी बड़ी पुस्तकें लिख लो। इनकी दोस्तों इनकी तीन पुस्तकें लिखना, इनकी तीन बुक लिखिए आप, लिखिए the God of small thing लाना, the God of small thing पूछूं आपसे पुस्तक किसकी छापना, ये अरुंधति रॉय की पुस्तक है। और इसी पुस्तक को लिखना, इसी पुस्तक को बुकर पुरस्कार मिला था, और बुकर पुरस्कार पाने वाली भारत की पहली महिला कौन सी है आपके, वो, वो है अरुंधति रॉय है। गॉड ऑफ स्मॉल थिंग पुस्तक का नाम है, ध्यान रखना, ठीक है। द मिनिस्ट्री ऑफ लिखना, the ministry of, the ministry of utmost, the ministry of utmost happiness पूछूं आपसे, यह किसकी छापना, यह भी दोस्तों इन्हीं की पुस्तक है, ठीक है। The ministry of utmost happiness यह भी इन्हीं की बुक है। और एक बुक और दोस्तों आजादी पूछूं आपसे, यह भी इन्हीं की बुक है, यह भी आपको ध्यान रखना है। तो तीन पुस्तकें इनकी है। पहली क्वेश्चन, पहली पुस्तक है the God of small thing है ना, सेकंड पुस्तक कौन सी है, the ministry of utmost happiness है, और थर्ड पुस्तक कौन सी है, आजादी, इनकी थर्ड पुस्तक है। तीनों आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अगर दोस्तों पूछे आपसे सलमान रुश्दी साहब पूछूं आपसे, इनकी भी तीन पुस्तकें लिख लो आप। पहली पूछूं आपसे अभी दोस्तों, हाँ अभी हाल ही में ये छापना विक्ट्री सिटी पूछे आपसे, अभी हाल ही में ये कौन सी आपके विक्ट्री सिटी छापना अभी हाल ही में ये, ठीक है। सेकंड लिखना बड़ी फेमस है आपके, अरे ये बड़ी सो ये बड़ी फेमस है मिडनाइट चिल्ड्रन, कौन सा है मिडनाइट चिल्ड्रन छापना, ये बड़ी फेमस है, ये आपको ध्यान है। इनकी पुस्तक का नाम है मिडनाइट चिल्ड्रन, ये भी आपको ध्यान है। एक रसगुल्ला पुस्तक और है, अरे क्यों चोटे नाम है भाई साहब, अरे क्यों चोटे नाम है लिखना, इनकी पुस्तक का नाम है क्यों चोटे, क्या है क्यों चोटे जो है ये इसका नाम है। एग्जाम में आई हुई पुस्तक है क्यों चोटे पुस्तक किसकी नोट करना, वो आपके सलमान रुश्दी की है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अरविंद अडिगा पूछूं आपसे लिखना, इनकी पुस्तक कौन सी है, द व्हाइट टाइगर, कौन सी है, द व्हाइट टाइगर जो है वो इनकी बुक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो हमारा आंसर पूछूं आपसे, हमारा आंसर हो गया है ट्रेन टू पाकिस्तान किसकी हो गई है, खुशवंत सिंह की है। ऑप्शन नंबर डी आपका ठीक आंसर है। बाकी एक कुछ और बड़ी महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं मैंने यहां पर आपके लिए लिख दी है, ठीक है। चलिए आगे देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, किस संविधान संशोधन अधिनियम ने सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति की कॉलेजियम प्रणाली को प्रतिस्थापित कर दिया? दोस्तों लिखिएगा, पहली बात तो पूछे आपसे भाई, वह अमेंडमेंट कौन सा है, वह है निन्यानवेवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट छापना। और दोस्तों इसके द्वारा एनजेएसी जो है इसका निर्माण होता है, इसको बोलते हैं राष्ट्रीय न्यायिक, क्या बोलते हैं, राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग कहते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नेशनल जुडिशरी अपॉइंटमेंट कमीशन बोलते हैं। लेकिन दोस्तों इसको जो है, इसको आपके सुप्रीम कोर्ट ने आपके रिजेक्ट कर दिया था, ये भी आपको नोट करना है। केवल एकमात्र भारत के संविधान का एकमात्र ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जिसको आपके लोकसभा राज्यसभा ने पास किया, राष्ट्रपति ने साइन किया, इसके अलावा आधे राज्यों ने पास किया, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया, एकमात्र कौन सा, निन्यानवे, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। कुल दोस्तों हमारे पास अब जो है, कुल हमारे पास 106 अमेंडमेंट हो चुके हैं संविधान के अंदर, ये भी आपको ध्यान रखना है। 106वां पूछे आपसे, अरे नवीनतम कौन सा, सो नवीनतम आपको कौन सा, नवीनतम छापना कौन सा है, नवीनतम आपका नारी शक्ति कौन सा है, नारी शक्ति वंदन जो अधिनियम है ये आपका नवीनतम अधिनियम, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। ये आपका नवीनतम है। 128वां बिल है, ये भी आपको ध्यान है, 128 बिल है और अर्जुन मेघवाल साहब ने पेश किया था, ये भी मैंने आपको लिखा है, जो कि वर्तमान भारत के कौन से मंत्री हैं, ये आपके भारत के कानून मंत्री, ये आप जानते हो, ठीक है। अब सुना दोस्तों, यहाँ चार ऑप्शन और है, हमारा आंसर हो गया है ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर, ठीक है। तीन ऑप्शन और है, एक सौ एकवां है, बावनवां है, इक्यावनवां है, तीनों के बारे में नोट करना। 101 है, 101 है, महत्वपूर्ण है, 52 है हमारे पास में और आपके 91 है, तीनों छापना। अगर पूछूं आपसे 91 दोस्तों छापना कब का है, 2003 कब का है, 2003 का दोस्तों। मंत्री परिषद का आकार क्या होगा लिखना, जो आपका मंत्री परिषद जो मिनिस्ट्री है इसका आकार क्या होगा, साइज क्या होगा, वो तय करने के लिए यह अमेंडमेंट हुआ है, बड़ा महत्वपूर्ण है। जो मिनिस्ट्री होती है उसका साइज क्या होने वाला है वह तय करने के लिए 91 अमेंडमेंट होता है, 2003 का सो अमेंडमेंट है। और इसमें लिखा गया कि भाई 15% मंत्री बन सकते हैं सो, और दिल्ली के अंदर छापना कितने, वहां पर केवल 10% मंत्री होंगे, ऐसा यहां पर लिखा गया है। एग्जाम में खूब आपसे पूछता है इस सवाल को, ठीक है। अगर पूछो दोस्तों आपसे बावन पूछो छापना, अरे लिखना 10वीं अनुसूची पूछे आपसे, इसी से तो आती है, दसवां जो शेड्यूल छापना इसी से आता है। और यह उन्नीस सौ का है और दल बदल को रोकने के लिए जो है ये कानून आया था, ये भी आपको ध्यान, एंटी डिफेक्शन लॉ बोलते हैं इसको, बावनवां संविधान संशोधन, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। 101 पूछूं आपसे लिखना, 101 1 जुलाई 17 को लागू होता है। और अगर पूछे आपसे भाई 101 छापना दोस्तों, अगर पूछूं आपसे यह बिल कौन सा बताओ, कौन बताएगा आप में से बिल कौन सा है, एक्ट कौन सा है, 101वां एक्ट है, बिल बताओ कौन सा है, किसके लिए आया दोस्तों, जीएसटी के लिए आता छापना। और जीएसटी पूछूं आपसे, इसको लाने वाला कमीशन कौन सा है, विजय केलकर कमीशन। कौन सा है, विजय केलकर कमीशन छापना लाने वाला। पूरे वर्ल्ड में पहली बार कहां से, पूरे वर्ल्ड में पहली बार फ्रांस के अंदर है, फ्रांस में आया छापना। और हमारे यहां पर पूछे आपसे इसको अपनाने वाला पहला राज्य कौन सा है, वो हो गया आपका असम। कौन हो गया, असम छापना, यह पहला स्टेट है, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। सवाल मैंने आपसे यह पूछा है कि यह जो बिल जो है, इस बिल का नंबर कौन सा है। देखो एक्ट कौन सा है, 101वां एक्ट है। बिल का नंबर पूछूं आपसे 122वां, देखो कुछ भी पूछ सकता है आपसे, 122वां बिल है, 101वां एक्ट है। जब बिल पास होता है तो एक्ट बनता है ना। बिल कौन सा 122 है, 101वां एक्ट हो गया है। और असम पहला स्टेट है जहां पर इसको लागू किया गया है। और विजय केलकर कमेटी छापना, यह सो कमेटी है। और नोट करना, अगर पूछूं आपसे आर्टिकल नंबर 279 से छापना, इसमें आया कौन आपके, इसमें आया जीएसटी की दर क्या होंगी, इसके लिए जीएसटी काउंसिल आता है। और इसका हेड पूछूं कौन होता है, इसका हेड भारत के वित्त मंत्री होते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आर्टिकल कौन सा है, आर्टिकल नंबर 279 ए है, ये भी आप यहां पर नोट कर लेना। चलिए हमारा आंसर हो गया क्या, हमारा आंसर ऑप्शन नंबर बी हो गया है। बाकी बड़े महत्वपूर्ण सवाल मैंने आपको यहां पर लिखा दिए। आगे देखिएगा, हरित क्रांति शब्द के प्रतिपादक कौन। देखिए सवाल मैंने जो बनाए दोस्तों आपके सामने, चारों ऑप्शन एग्जाम के हिसाब से बड़े महत्वपूर्ण है। एक सवाल में 10 सवाल बनाने की चेष्टा मेरी रही थी इसके अंदर, जिससे आपको खूब फायदा हो सके। देखिए चार ऑप्शन है, William Gaud, Sam Altman, Tansley, Robert Brown, चारों ही महत्वपूर्ण नाम है अपने अपने किसके क्षेत्र के, ठीक है। टी शर्ट चाहिए, सिलेक्शन ले ले, टी शर्ट तेरी हो गई, ठीक है, पढ़ ले चुपचाप। अगर आपसे पूछे हरित क्रांति जो है, ग्रीन रिवॉल्यूशन पूछूं आपसे, इसको वर्ड को, इस वर्ड को देने वाले कौन दोस्तों, वह थे विलियम गोड। कौन थे, विलियम गोड साहब ने वर्ड दिया है छापना, ठीक है। वर्ड देने वाले कौन है, विलियम गोड, ठीक है। इसके भारत में पूछूं आपसे जनक कौन छापना, वो है एम एस स्वामीनाथन साहब जो है भारत के अंदर थे। और इसका वर्ल्ड में पूछे कौन आपके विश्व में छापना कौन है जनक, वो है नॉर्मन बोरलॉग। कौन है, नॉर्मन बोरलॉग पूरे विश्व के अंदर है। और भारत के अंदर छापना कौन है, भारत के अंदर जो है एम एस स्वामीनाथन भारत के अंदर, ठीक है। वर्ल्ड के अंदर नॉर्मन बोरलॉग साहब है, जानते हो आप, भारत के अंदर एम एस स्वामीनाथन साहब हैं। पर इस वर्ड को देने वाले कौन थे, विलियम गोड साहब वर्ड देने वाले हैं, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। अगर आपसे पूछे दोस्तों यहां पर देखो टेंसले साहब पूछूं आपसे, आपको यार टेंसले, देखो लिखो अर्नेस्ट हैकल लिखना, अर्नेस्ट हैकल लिखना। अगर आपसे पूछे इकोलॉजी वर्ड देने वाले कौन, नोट करना, वो है Ernst Haeckel, ecology word Ernst Haeckel, ठीक है। और टेंसले पूछूं आपसे ना, टेंसले छापना, इकोसिस्टम वर्ड देने वाले कौन थे, वो टेंसले साहब हैं, जिसे आप पारितंत्र बोलते हो, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इकोसिस्टम वर्ड टेंसले साहब ने दिया है, इकोलॉजी वर्ड हेकल, हेकल साहब ने दिया सो। और अगर पूछूं आपसे लिंडेमान, लिंडेमान छापना सो, लिंडेमान कौन दोस्तों आपके ऊर्जा का टेन परसेंट लिखना, एनर्जी का टेन परसेंट जो प्रवाह का नियम है वो देने वाले कौन आपके लिंडेमान साहब हैं। तीनों आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तीन मैंने लिखा है आपको, टेंसले, हैकल और लिंडेमान, तीनों आपको यहां पर नोट करने हैं। अब सुनो भाई साहब, अब सुनो दोस्तों, अगर आपसे पूछे रॉबर्ट ब्राउन, नाम सुना है क्या भाई आपने? अरे लिखो, केंद्रक की खोज करने वाले कौन सो, केंद्रक जो है आपके, इसकी खोज करने वाले कौन थे, वो थे रसगुल्ला रॉबर्ट ब्राउन। कौन? केंद्रक की खोज करने वाले रॉबर्ट ब्राउन थे, इनका नाम भी आपको यहां पर ध्यान रखना है, ठीक है। अगर दोस्तों पूछूं आपसे, अरे बताओ कोशिका पूछूं आपसे, सेल जो है लिखना, सेल जो है इसकी खोज करने वाले कौन दोस्तों, खोज करने वाले छापना। मृत कोशिका पूछूं आपसे, रॉबर्ट हुक, कौन है? रॉबर्ट हुक आपके। जीवित पूछूं आपसे, ल्यूवेन होक थे, याद करो ल्यूवेन होक थे। और अगर पूछे आपसे कोशिका सिद्धांत देने वाले कौन थे, वो स्लाइडर स्वान। कौन थे? स्लाइडर स्वान जो साहब हैं, ये कोशिका सिद्धांत देने वाले हैं, इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो केंद्रक की खोज करने वाले रॉबर्ट ब्राउन है, कोशिका की खोज करने वाले रॉबर्ट हुक मृत कोशिका हो गया, जीवित कोशिका ल्यूवेन हुक हो गया, और सिद्धांत देने वाले कौन है? स्लाइडर स्वान थे, ये भी आपको नाम छापना है। हमारा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर एक। गुरुजी ये वाला ऑप्शन रह गया, इसका पोस्टमार्टम करानी, ये भाई साहब जीवित आदमी है ना, <laughs> ये जीवित है, जीवित का पोस्टमार्टम नहीं करते, जीवित के बारे में महत्वपूर्ण फैक्ट लिखते हैं। लिखिएगा सैम अल्टमैन, ये बड़ा चर्चा में भाई साहब ना, सैम अल्टमैन जो है बड़ा चर्चा में आपके। लिखिए दोस्तों, ओपन एआई कंपनी जो है, ओपन एआई कंपनी का को फाउंडर कौन था? वो थे सैम अल्टमैन। कौन थे? ओपन एआई कंपनी के को फाउंडर कौन थे? सैम अल्टमैन थे। और इन्होंने ही क्या बनाया था? इन्होंने ही चैट जीपीटी बनाया। आपके एग्जाम में सवाल पूछ सकता है आपसे कि गुरुजी चैट जीपीटी छापना, इसको बनाने वाले कौन थे? वो थे सैम अल्टमैन दोस्तों, ओपन एआई कंपनी के को फाउंडर है, नोट करना। और अगर पूछो दोस्तों आपसे, अरे चैट जीपीटी पूछो क्या है? यह चैटबॉट है, आपसे बातचीत करने वाला क्या है? चैटबॉट रोबोट है, चैट जीपीटी इसका नाम है। जीपीटी की फुल फॉर्म क्या है यार? जीपीटी पूछूं आपसे, जीपीटी की फुल फॉर्म क्या है? जनरेशन लिखना आपके, जनरेशन प्री ट्रेनिंग आपके प्री ट्रांसफॉर्मर जो है ये इसकी फुल फॉर्म है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और इसके काउंटर पूछूं आपसे, इसके काउंटर में तैयार होने वाला कौन है? वो है बार्ड। कौन है? बार्ड है। और बार्ड को लॉन्च करने वाला कौन है? गूगल बाबा लॉन्च करने वाला, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बार्ड को लॉन्च करने वाला कौन? गूगल बाबा है, ये भी आपको नोट करना है। चलिए हमारा आंसर हो गया है, हमारा आंसर हो गया ना। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखना, निम्नलिखित में से किसने जैविक वर्गीकरण में द्युनाम नाम द्युनाम नामावली की शुरुआत की है। मतलब दोस्तों आपके बायनोमियल नोमेनक्लेचर पूछूं आपसे, देने वाले कौन थे? द्युनाम पद्धति की खोज करने वाले कौन थे? कार्ल लीनियस छापना, ऑप्शन नंबर सी आंसर हो गया है। लीनियस साहब जो है वो देने वाले थे, ऑप्शन नंबर सी आपका ठीक आंसर है, लीनियस साहब देने वाले, ये भी आपको नोट करना है। चैट जनरेटिव प्री ट्रेंड, बिल्कुल वेरी गुड, आप तो होशियार हो गए यार, गजब होशियार हो। ऑप्शन नंबर सी छापना, लीनियस साहब जो है वो द्युनाम पद्धति देने वाले, ये भी आपको छापना है। अब तीन नाम और है दोस्तों यहाँ पर, विलियम हार्वे पूछूं आपसे लिखना, रक्त परिसंचरण लिखना आपके ब्लड सर्कुलेशन, रक्त परिसंचरण तंत्र जो है इसकी खोज करने वाले कौन थे? वो थे आपके विलियम हार्वे ना। पूछे ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम पूछूं आपसे, विलियम हार्वे साहब का नाम छापना, ठीक है। अगर दोस्तों पूछूं आपसे ब्लड ग्रुप जो है, ब्लड ग्रुप जो है इसकी खोज करने वाले कौन है? वो लैंडस्टीनर साहब आपके ब्लड ग्रुप की खोज करने वाले, ठीक है। और अगर पूछे आपसे आरएच फैक्टर छापना, इसकी खोज करने वाले कौन आपके, इसकी खोज करने वाले वीनर साहब थे, ये भी आपको नाम नोट करना है, ठीक है। अगर आपसे पूछे सर्वदाता पूछूं आपसे, अरे कौन सा ब्लड ग्रुप है बताओ, और सर्वग्राही पूछूं आपसे कौन सा है, दोनों बताओ। अरे देने वाला कौन सा, लेने वाला कौन सा, दोनों बताना आपके। सर्वदाता कौन सा है, डोनर कौन सा है, एक्सेप्टर कौन सा है, दोनों आपको छापने, ठीक है। हमारा ऑप्शन बचा है ऑप्शन नंबर एक, कौन सा बचा है? व्हिटेकर साहब का ऑप्शन बचा हुआ है, बाकी तो हमारा आंसर तो लीनियस साहब हो गया है, ये भी आपको छापना है। व्हिटेकर साहब तो बड़े फेमस हैं, लिखना आपके ज्योग्राफी में बड़े फेमस, सॉरी आपके बायोलॉजी में बड़े फेमस हैं व्हिटेकर साहब, लिखना इन्होंने आपके पंच जगत वर्गीकरण, कौन सा आपके पंच जगत वर्गीकरण देने वाले कौन है? वो आपके व्हिटेकर साहब थे। फाइव किंगडम छापना, सो फाइव जो किंगडम है आपके, ये क्लासिफिकेशन देने वाले कौन थे आपके? वो व्हिटेकर साहब हैं। इन्होंने कहा पांच जगत बनाए इन्होंने, ये भी आपको छापना है, बिल्कुल लिखिएगा। अगर पूछूं आपसे देने वाला लिखना आपके ओ माइनस हो गया, लेने वाला ए बी प्लस हो गया, ये छापना, ठीक है। दादा पूछूं आपसे ओ माइनस हो गया देने वाला, लेने वाला ए बी प्लस हो गया है, प्लस माइनस पक्का पक्का याद करना है ना, ओ और ए बी याद मत करना, अरे ओ ए बी से काम नहीं चलने वाला रसगुल्ला, ऑप्शन में दोनों ही आएंगे बेटा, ओ भी आएगा ए बी भी आएगा, पर मेरी बात सुनना, ओ माइनस ए बी प्लस दोनों आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, मैंने कहा व्हिटेकर साहब का नाम आपको छापना है, सो फाइव किंगडम पॉलिसी देने वाले कौन थे? वो व्हिटेकर साहब थे, ये छापिए, ठीक है, नोट करना। सो इन्होंने कहा जिसमें केंद्रक नहीं होगा लेना, प्रोकैरियोटिक, जिसमें केंद्रक, इसमें केंद्रक नहीं होगा छापना, जिसमें केंद्रक नहीं होगा, केंद्रक से पहले जो कोशिका बनेगी उसे बोलते हैं प्रोकैरियोटिक बोलते हैं। इसके अंदर पूछो दोस्तों आपसे, इसके अंदर छापना कौन सा, इसके अंदर पूछे कौन आता है? मोनेरा। कौन आता है? मोनेरा। तो पहला इनका कौन था? इस पांच के अंदर पहला कौन है? मोनेरा, ठीक है। एक इन्होंने बोला कौन होता है जो केंद्रक जिसके अंदर होता है बोलते हैं उसे यूकैरियोटिक बोलते हैं, जिसमें केंद्रक होगा क्या बोलेंगे उसे?
जिसमें केंद्रक होगा उसे बोलते हैं यूकैरियोटिक बोलते हैं, छापना है, केंद्रक के साथ में होता है ये, ठीक है। इसमें इन्होंने कहा दोस्तों, इसमें इन्होंने कहा कि भाई साहब जिसमें केंद्रक होगा वो हो गया, जिसमें केवल एक कोशिका होगी उसको अलग कर दिया, ठीक है, जिसमें बहु कोशिकाएं होंगी उसे अलग कर दिया, ठीक है, जिसमें केवल एक कोशिका होगी उसे अलग कर दिया, जिसमें बहु कोशिका होंगी उसे अलग कर दिया है। एक कोशिका में कौन आपके प्रोटिस्टा हो गया, सेकंड नंबर छापना कौन है, प्रोटिस्टा ना, पहला मोनेरा हो गया, सेकंड, अरे ये एग्जाम में खूब आते हैं भाई साहब, नोट करना इनको, एग्जाम में खूब पूछता आपसे, मोनेरा कैसा है, ऑप्शन होते हैं यूकैरियोटिक है, ऑप्शन नंबर दो आपके एक कोशिकीय, ऑप्शन नंबर तीन प्रोकैरियोटिक है, ऑप्शन नंबर फोर आपके बहुकोशिकीय। नोट करना मोनेरा को इसमें आता है, इसके अंदर आएगा, ठीक है। प्रोटिस्टा पूछूं आपसे, इसमें आने वाला है, ठीक है। बहुकोशिकीय दोस्तों इसमें दो होते हैं ना, एक होते हैं इसमें जिसमें सेल वॉल, जिसमें सेल वॉल होती है, जिसमें सेल वॉल नहीं होती है, ये दो टाइप के होते हैं, ठीक है। जिसमें सेल वॉल होती है, जिसमें कोशिका भित्ति होती है, जिसमें कोशिका भित्ति होती है और जिसमें नहीं होती है, दो टाइप के होते हैं। सो जिसमें होती वो दो है ना, कौन कौन से हैं, एक तो पादप हो गए, प्लांटी हो गए सो, और एक कवक हो गए। कौन है, पादप और कवक आपके दोनों में कोशिका भित्ति होती है, आपको छापना है, ठीक है। उसमें नहीं होती वो कौन है आपके, मैं और आप एनिमल जो है वो इसमें है। तो पांच कौन कौन से, पांच टाइप कौन कौन से आपके, मोनेरा हो गया, प्रोटिस्टा हो गया, प्लांटी हो गया, कवक फंजाई हो गया, एनिमल हो गया। ये पांच टाइप किसने बताए, व्हिटेकर साहब ने बताया, ठीक है। फिर सुनना मेरी बात को, मोनेरा, पादप, मोनेरा, प्रोटिस्टा, प्लांटी, फंजाई और एनिमल छापना, ये पांच टाइप जो हैं बताने वाले व्हिटेकर साहब थे। इसको आपको एग्जाम में पूछेगा, इसलिए आपको छापना है। मैंने कहा दोस्तों, मैंने कहा पादप जो है इसमें कोशिका भित्ति होती है, किसकी बनी होती है, सेल्यूलोज की बनी होती है, ठीक है। और अगर पूछूं आपसे कवक छापना तो फंगस पूछूं आपसे, इसमें भी होती है, किसकी बनी होती है, काइटीन की बनी होती है। दोनों नोट करना। पादप में पूछे किसकी बनी होती है, प्लांट के अंदर सेलुलोज की होती है, और जो आपके कवक होते हैं उसमें काइटिन की होती है। दोनों आपको यहां पर ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नोट करना। भारत में अनुबंधित सिविल सेवाओं के लिए अर्हता प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे? सिविल सेवा में सेलेक्ट होने वाले पहले भारतीय पूछूं आपसे कौन है, सत्येंद्र नाथ टैगोर। ऑप्शन नंबर एक आपका आंसर है। 1864 के अंदर जो है सेलेक्ट होते हैं, और ये पहले भारतीय आपके किसके अंदर, इसमें जाने वाले पहले भारतीय। ऑप्शन नंबर एक आपका ठीक आंसर है। चलो ठीक बात है, ऑप्शन नंबर एक ठीक दोस्तों आंसर हो गया। अब तीन ऑप्शन और है, विनोबा भावे हमारे पास में, सरस्वती साहब हमारे साथ में, और गणेश जी बी मावलकर साहब। इनके बारे में, इनके बारे में लिखा है दोस्तों मैंने अभी आपको। अरे याद करो लोकसभा के पहले स्पीकर कौन आपके, वो जीबी मावलकर साहब थे। इनका फुल नेम क्या है, इनका फुल नेम है गणेश वासुदेव मावलकर, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। अब सुना दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी बड़ा महत्वपूर्ण आपके नोट करना। ऑप्शन नंबर बी लिखना विनोबा भावे, इनके बारे में तीन बातें मोटा माटी लिख लेना, एग्जाम में पूछता है आपसे लिखना। अगर पूछूं आपसे पहले पहले व्यक्तिगत सत्याग्रही कौन आपके छापना, वो यही थे, ठीक है। पहले व्यक्तिगत सत्याग्रही पूछूं आपसे, विनोबा भावे, नाम नोट करना, ठीक है। सेकंड सवाल छापना, सो सेकंड सवाल पूछूं आपसे, भूदान आंदोलन शुरू करने वाले कौन थे, वो भी यही थे, है ना। लिखिएगा, भूदान आंदोलन पूछूं आपसे, वो भी यही है ना। और थर्ड छापना, सो थर्ड छापना, रैमन मैग्सेसे अवार्ड पाने वाले पहले भारतीय, रैमन मैग्सेसे अवार्ड पाने वाले पहले भारतीय पूछूं आपसे, वो भी यही है। तीन बातें छापना इनके बारे में। पहले सत्याग्रही यही थे आपके, सेकंड सवाल नोट करना आपके, भूदान आंदोलन यही है नोट करना। और थर्ड पूछूं आपसे, रैमन मैग्सेसे अवार्ड पाने वाले पहले भारतीय, वो भी यही है। तीन क्वेश्चन आपको इनके बारे में नोट करना है, ठीक है। एक दोस्तों ऑप्शन क्या है हमारे पास में, एक ऑप्शन है स्वामी दयानंद सरस्वती जो है, ये भी हमारे पास में ऑप्शन था। इनके बारे में चार पांच बातें नोट करना। पहली बात तो इनका मूल नाम क्या है, मूल शंकर है। मूल नाम क्या है, मूल शंकर छापना इनका मूल नाम है ना, तो मूल शंकर इनका मूल नाम। पहला क्वेश्चन हो गया, दयानंद सरस्वती जी का मूल नाम क्या है, मूल शंकर है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर पूछूं आपसे इनकी पुस्तक का नाम क्या है छापना, सत्यार्थ प्रकाश इनकी पुस्तक का नाम है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। पुस्तक का नाम क्या है, ये इनकी पुस्तक का नाम आपको नोट करना है, ठीक है। थर्ड सवाल पूछूं आपसे, अरे इन्होंने किसकी स्थापना की थी, आर्य समाज की स्थापना की है, कब की है वो आपको छापना है, ठीक है। आर्य समाज की स्थापना करने वाले यही थे, आप जानते हो, कब की है वो आपको बताना है, ठीक है। और लिखना वेदों की ओर लौटो, वेदों की ओर लौटो नारा देने वाले कौन थे आपके, वो भी यही थे ना। वेदों की ओर लौटो नारा देने वाला पूछूं आपसे, वो भी यही है मूल शंकर साहब, ये भी आपको नोट करना है। सवाल आपके सामने यही है, आर्य समाज की स्थापना करने वाले यही थे, पर कब स्थापना की है, 1875 में, ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। चलिए नोट कीजिएगा, हमारा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर एक हमारा आंसर है। बाकी तीन क्वेश्चन मैंने और आपको यहां पर लिखा दिए इन तीनों के बारे में ना। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने, मूल संविधान में तीन सौ पिचानवे अनुच्छेद थे जो कि इतने भागों के अंदर डिवाइड थे। सवाल आपसे ये पूछ रहा है चौदह, चौबीस, बाईस, सात इतने भाग थे। तो संविधान में पूछूं आपसे, संविधान के अंदर आर्टिकल कितने, थ्री नाइन फाइव हैं, और पूछूं आपसे भाग कितने हैं, बाईस भाग है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आर्टिकल कितने आपके, आर्टिकल आपके थ्री नाइन फाइव हैं और भाग कितने, बाईस भाग हैं, ये आप जानते हो, ठीक है। अब सुना दोस्तों मेरी बात को, बाईस भाग हैं, चलो कुछ बड़े महत्वपूर्ण भाग लिख लेते हैं, क्यों छोड़ें सवाल को मैं लेकर दोस्तों इसलिए आया हूं आपके सामने कि घुमा फिराकर मैं आपको सारे सब्जेक्ट जो हैं कवर करा लूं यहां पर और आपको रिवाइज भी कराऊं। याद करो, अगर मैंने कहा आपसे यहां पर बाईस भाग है, ठीक है, याद करो आप बताना पहला भाग किसका है, पहला भाग छापो, फर्स्ट भाग पूछूं आपसे, फर्स्ट में क्या है, सेकंड में क्या है बताओ, थर्ड में क्या है, थर्ड में क्या है, फोर्थ में क्या है, फोर्थ ए में क्या है बताओ, पांचवें में क्या है बताओ, पांचवें में क्या है आपके, छठे में क्या है छापना, छठे में क्या है, सातवें में क्या है, ये बड़ा महत्वपूर्ण रसगुल्ला, सातवें में क्या है बताओ। इसके अलावा पूछूं आपसे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, चौथा ए, पांचवा, छठा, सातवां छापना, सातवां लिखिएगा। इसके अलावा नवा लिखिए, नवा किस, नवा में क्या है आपके बताना, नवे में क्या है, इसके अलावा छापना चौदहवें में क्या है, फोर्टीन में क्या है, चौदहवां छापी क्या है, पंद्रहवें में क्या है, फिफ्टीन में क्या है, नोट करना, पंद्रहवें में क्या है, सेवनटीन में क्या है, सेवनटीन में क्या है छापना, सेवनटीन में क्या है, इसके अलावा अट्ठारह में क्या है, अट्ठारह में क्या है और बीस में क्या है। ये बड़े महत्वपूर्ण भाग आपके सामने आ चुके हैं, ठीक है। चलिए नोट करते हैं। अगर पूछूं आपसे पहले में क्या है, article number one two four, article number one two four है। और दोस्तों इसके अंदर पूछूं आपसे हमारा जो संघ है उसके बारे में, हमारे पास में अट्ठाईस राज्य आठ यूटी हैं, इसके बारे में उल्लेख यहाँ पर है। और दोस्तों यहाँ पर भारत के लिए दो वर्ड यूज हुए नोट करना आपके। और दोस्तों यहाँ पर कौन कौन सा आपके, India that is Bharat, India that is Bharat shall be a union of state होगा, ऐसा यहां पर लिखा हुआ है, ठीक है। ये आपका भाग नंबर एक हो गया। भाग नंबर दो पूछूं आपसे, सिटीजनशिप छापना भाग नंबर दो के अंदर है और आर्टिकल नंबर पांच से ग्यारह आपको नोट करना है, ठीक है। भाग तीन पूछूं आपसे, फंडामेंटल राइट छापना भाग तीन सौ आपके, आर्टिकल नंबर पूछूं आपसे बारह से पैंतीस छापना आपके, ये भाग तीन हो गया ना, आर्टिकल बारह से पैंतीस भाग तीन हो गया है। और आपका फंडामेंटल राइट मौलिक अधिकार है, जानते हो, ठीक है आप। भाग चार पूछूं आपसे, डीपीएसपी भाग चार हो गया है और आर्टिकल नंबर छत्तीस से इक्यावन छापना, ये आपका डीपीएसपी हो गया ना। भाग चार है पूछे आपसे, फंडामेंटल ड्यूटी भाग चार दो सौ हो गया है, आर्टिकल नंबर इक्यावन ए हो गया है, ठीक है। भाग चार ए फंडामेंटल ड्यूटी हो गया, आर्टिकल नंबर इक्यावन ए हो गया, ठीक है। भाग पांच पूछू दोस्तों आपसे, अरे भाग पांच छापना क्या है आपके, जो आपके यूनियन आपको पूछू संघ छापना, संघ जो है सेंटर के बारे में उल्लेख यहाँ पर है, आर्टिकल बावन से एक सौ इक्यावन छापना, सबसे बड़ा भाग यही है, नोट करना आपके यूनियन के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। भाग छह पूछे आपसे, राज्य पूछे आपसे तो यहाँ पर है, स्टेट यहाँ पर है, आर्टिकल नंबर एक सौ बावन से 237 छापना इसके अंदर। सो भाग सात समाप्त हो गया। अभी किसी एग्जाम में सवाल पूछा आपसे कि कौन सा भाग समाप्त हो गया, सवाल था कौन सा भाग समाप्त हुआ है, भाग सात समाप्त हुआ है, इसलिए मैंने यहां तक लिखा है आपको ना, भाग सात समाप्त हो गया है, ये भी आपको छापना, निरसित हो चुका है, एंड हो चुका है इसका भाग सात का, ये भी आपको यहां पर ध्यान रखना है, ठीक है। भाग नौ पूछूं आपसे, पंचायत, तो भाग नौ हो गया आपके, पंचायत छापना भाग नौ हो गया है, तिहत्तरवां अमेंडमेंट से आता छापना, ठीक है। भाग फोर्टीन पूछे, देखो फोर्टीन, फिफ्टीन, सेवनटीन, एटीन, ट्वेंटी, ये पांच भाग अति महत्वपूर्ण भाग आपके लिए रहेंगे। फोर्टीन पूछूं आपसे, सिविल सर्विस छापना, फोर्टीन पूछूं आपसे, सिविल सर्विस हो गया, आर्टिकल नंबर 308 से 323 छापना, और 15 पूछूं आपसे कौन सा हो गया है, निर्वाचन हो गया छापना, ये आपके आर्टिकल नंबर 324 से 329 ए हो गया, ये भी आपको छापना है। भाग 17 पूछूं आपसे, राजभाषा के बारे में उल्लेख यहां पर है, आगे बताऊंगा क्या कहां है, ठीक है। भाग 18 पूछे आपसे, इमरजेंसी पूछूं आपसे, इमरजेंसी छापना, सो इमरजेंसी जो है वो इसके अंदर लिखी हुई है, आपातकाल के बारे में उल्लेख यहां पर है। भाग बीस पूछूं आपसे, संविधान संशोधन छापना सो भाग बी हो, भाग बीस हो गया है, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हो गया है, आर्टिकल नंबर तीन सौ अड़सठ हो गया है। ये सारे कुछ महत्वपूर्ण भाग हैं आपके सामने जो आपको ध्यान रखने हैं। सवाल कभी कभी पूछता है इमरजेंसी के बारे में उल्लेख संविधान के किस भाग के अंदर है, आर्टिकल तो आप जानते हो पर भाग पूछे तो भाग भी आपको बिहार एसआई के अंदर आया था, बिल्कुल सही बात है, भाग सात निरसित हो चुका है, ये बिहार एसआई के अंदर सवाल पूछा गया। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सवाल का आंसर हमारा हो गया क्या, हमारा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी आंसर हो गया है। यहां तीन ऑप्शन और है गुरुजी, इनको आपने तीनों को क्यों लिखा है दोस्तों? अरे भाग चार, भाग फोर्टीन छापना, भाग सॉरी आपसे पूछे, आपसे मैंने कहा आपसे चौदह सौ फोर्टीन क्या है, फोर्टीन रसगुल्ला पूछूं आपसे, लेकिन ना मूल संविधान में कितने हैं, मूल संविधान के अंदर कितनी भाषाएं थी हमारे पास में, मूल संविधान के अंदर आठवीं जो अनुसूची है उसके अंदर हमारे पास कितनी भाषाएं थी, हमारे पास फोर्टीन लैंग्वेज थी, ये आप जानते हो, ठीक है। तो मूल संविधान की जो आठवीं भाषा है उसमें हमारे पास फोर्टीन लैंग्वेज थी। अरे इसके बाद पूछूं आपसे, याद करो भाई इक्कीसवां अमेंडमेंट, सो इक्कीसवां अमेंडमेंट छापना आपके, जो कि कब होता है, नाइनटीन सिक्सटी सेवन में होता है, नोट करना। इसमें आपके कौन सी सिंधी भाषा आती है, पंद्रहवीं लैंग्वेज के रूप में, ठीक है। इसके बाद पूछूं आपसे सेवेंटी वन संशोधन छापना उन्नीस सौ बानवे में होता है आपके लिखना। इसमें तीन आती हैं, नेपाली, मणिपुर, कोंकणी। कौन कौन सी आती है? नेपाली, मणिपुर, कोंकणी आती है, ठीक है। और सो इसके बाद पूछूं आपसे, इसके बाद छापना कौन सा होता है? बानवेवां संविधान संशोधन होता है, नोट करना। ये कब होता है? ये दो हज़ार तीन में होता है। और अगर पूछूं आपसे लिखना, इसमें चार भाषाएं आती हैं, बोडो डोंगरी, बोडो डोंगरी, संथाली, मैथिली जो है, ये चार लैंग्वेज आती हैं। और अभी दोस्तों हमारे पास पूछूं आपसे, अभी हमारे पास में कुल बाईस क्या है हमारे पास में, सो अभी कुल बाईस क्या हो चुकी है हमारे पास में लैंग्वेज हो चुकी है, ये भी आपको ध्यान रखना है। देखो अमेंडमेंट कब कब होता है ये भी आपको छापना है, कौन कौन सा अमेंडमेंट है और कौन कौन सी लैंग्वेज जुड़ रही है ये आपसे पूछेगा। अगर आपसे सवाल पूछ ले कि भाई इकहत्तर संविधान संशोधन से कौन सी लैंग्वेज नहीं जुड़ी है, नेपाली, मणिपुर, कोंकणी, सिंधी, तो सिंधी आंसर होगा। ऐसे सवाल आपसे पूछ लेता है, ठीक है। हमारा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर, हमारा आंसर है, हमारा आंसर अभी भी आंसर ऑप्शन नंबर सी है। गुरुजी चौबीस और सात क्यों लिखा है? चौबीस पूछूं आपसे, अरे चौबीस कहां, चौबीस छापना, बाईस तो लैंग्वेज हो चुकी है, इसके अलावा एक हो गई दोस्तों कौन सी, एक हो गई आपके राजस्थानी भाषा और एक हो गई आपके अंग्रेजी भाषा। इन चौबीस के अंदर छापना, चौबीस के अंदर पूछूं आपसे साहित्य अकादमी पुरस्कार क्या है, अगर पूछे कभी आपसे साहित्य अकादमी पुरस्कार पूछूं आपसे, यह कितने भाषा में मिलता है, चौबीस लैंग्वेज मिलता है, ये भी आपको नोट करना है। देखो कहां कहां सवाल बन सकता है, मैं सब कुछ लेकर आया हूं आपके सामने। चौबीस लैंग्वेज के अंदर साहित्य अकादमी अवार्ड मिलता है, ये छाप लीजिए यहाँ पर। और यहाँ पर हिंदी वाला लिखना, हिंदी वाला पूछूं आपसे किसको मिला है, संजीव जी को मिला है अभी हाल ही में। मुझे पहचानो कहां से आया मैं हूं कौन, लिखना मुझे पहचानो के लिए मिला है अभी हाल ही में संजीव जी को हिंदी का। अभी दोस्तों हाल ही में क्या मिला है, साहित्य अकादमी अवार्ड प्लान।
और नीलम जी को पूछूं आपसे, अंग्रेजी वाला सो मिला है, जानकी के लिए छापना, इसके लिए प्राप्त हुआ है, ठीक है, ये भी आपको नोट करना है। चलिए क्वेश्चन नंबर आपके सामने आ गया, नवा क्वेश्चन है, नोट करना। शंभू महाराज को किस प्रकार के नृत्य के लिए संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप अवार्ड दिया गया है? चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन है, चारों नृत्य के बारे में जो महत्वपूर्ण संगीत, जो महत्वपूर्ण नर्तक जो हैं वो आपको लिखा रहा हूं, एग्जाम में पक्का पक्का सवाल आपसे पूछ ही लेता है। देखिए दोस्तों चार ऑप्शन आपके सामने है। कथक हो गया रसगुल्ला, शंभू महाराज पूछूं आपसे इन्हीं के दोस्तों है ना, कथक छापना। पंडित बिरजू महाराज, पंडित बिरजू महाराज छापना दोस्तों, पंडित बिरजू महाराज इन्हीं के हैं, इन्हीं की फैमिली में क्या आते हैं, शंभू महाराज भी इन्हीं की फैमिली में है ना, बिरजू महाराज इन्हीं की फैमिली के अंदर है। कथक आपको नोट करना, ठीक है। इसके अलावा पूछूं आपसे सितारा देवी, अरे बड़ा महत्वपूर्ण नाम एग्जाम के हिसाब से, ये भी कथक डांस छापना आपके पंडित बिरजू महाराज हो गए। इसके अलावा पूछूं आपसे, इसके अलावा सितारा देवी हो गए। इसके अलावा, इसके अलावा एक नाम और छाप लो आप, शोभना नारायण। कौन है? शोभना नारायण जो है, ये नाम भी आप नोट कर लो, ठीक है। शोभना नारायण नाम छापना, ये नाम भी आप नोट कीजिएगा। अभी हाल ही में इनको पद्मश्री मिला इसके लिए ना, इसलिए महत्वपूर्ण नाम नोट करना, ठीक है। शोभना नारायण हो गया, सितारा देवी हो गया, पंडित पंडित बिरजू महाराज हो गए, शंभू महाराज हो गए। ये कथक डांस ऑप्शन नंबर एक आपके सामने, ठीक है। सेकंड पूछूं दोस्तों आपसे जानना, हाँ लच्छू महाराज, बिल्कुल पंडित जो लच्छू महाराज है वो भी इसी के है ना, लच्छू महाराज भी इसी के हैं, ये इन्हीं की फैमिली है ना, ये इन्हीं की फैमिली है। बिरजू महाराज, शंभू महाराज, लच्छू महाराज, ये इन्हीं की फैमिली के हैं। कथक डांस हो गया, नोट करना, ठीक है। ये नाम नोट करना आप जो है, शोभना नारायण आपको नाम छापना है, ठीक है। कुचिपुड़ी पूछूं आपसे रसगुल्ला, पहली बार डांस कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का। कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का डांस हो गया है। ये वाला कहाँ का? ये, ये वाला आपके नॉर्थ इंडिया का है ना, जिसमें लखनऊ भी है, जिसमें जयपुर भी आता है, सब आते हैं इसमें ना। आंध्र प्रदेश छापना कुचिपुड़ी, ठीक है। इसमें पूछूं आपसे यामिनी कृष्णमूर्ति, बड़ा महत्वपूर्ण नाम है यामिनी कृष्णमूर्ति पूछे आपसे, एक महत्वपूर्ण नाम लिखा है मैंने आपको। ये दोस्तों दो डांस की है ना, दो डांस की है, भरतनाट्यम डांस की भी यही है और कुचिपुड़ी डांस की भी यही है। डांस नोट करना आपके यामिनी कृष्णमूर्ति आपको नाम छापना है, कुचिपुड़ी डांस के अंदर आपको छापना है, ठीक है। इसके अलावा राधा रेड्डी पूछूं आपसे, ये भी दोस्तों इसी डांस की आपके, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। राधा रेड्डी पूछूं आपसे और शोभा नायडू छापना, ये तीन नाम नोट कीजिए आप सभी लोग जो है, राधा रेड्डी, शोभा नायडू, यामिनी कृष्णमूर्ति, आंध्र प्रदेश आपको नोट करना है। भरतनाट्यम भाई साहब लिखना तमिलनाडु, कहां सो तमिलनाडु का डांस कौन सा है? भरतनाट्यम डांस आपके। इसकी बड़ी फेमस कौन थी? रुक्मणी देवी। अरे इसको जन्म देने वाली कौन है आपके? रुक्मणी देवी का नाम छापना सो, रुक्मणी देवी मंदिर से निकाल कर लाती है इसको, ये भी आपको नोट करना है। रुक्मणी देवी भरतनाट्यम डांस छापना, रुक्मणी देवी, ठीक है। तमिलनाडु का आपके, <clears throat> तमिलनाडु का <clears throat> क्लासिकल डांस है, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। इसके अलावा मैंने आपसे कहा ये दोनों डांस की है ना, यामिनी कृष्णमूर्ति इस डांस में भी है, ठीक है। यामिनी कृष्णमूर्ति पूछूं आपसे इस डांस के अंदर भी है। रुक्मणी देवी दोस्तों ये हो गया नाम छापना। इसके अलावा वैजयंती माला पूछूं आपसे, ये भी है, ठीक है। वैजयंती माला छापना, सो ये भी इसी डांस के अंदर है, इनका नाम भी आपको नोट करना है, ठीक है। रुक्मणी देवी, यामिनी कृष्णमूर्ति, वैजयंती माला, मृणालिनी साराभाई, अभी हाल ही में बड़ा चर्चा में थी आपके मृणालिनी साराभाई, नोट करना नाम भाई साहब, मृणालिनी साराभाई पूछूं आपसे, इनका भी डांस कौन सा है? भरतनाट्यम डांस हो गया है, ये बड़ा महत्वपूर्ण नाम है, कौन सा? मृणालिनी साराभाई का नाम पूछता है, ठीक है। इसके अलावा मालविका, मालविका पूछूं आपसे, यह भी इसी डांस की छापना, ठीक है। ये सारे नाम नोट करना, रुक्मणी देवी, यामिनी कृष्णमूर्ति, वैजयंती माला, मृणालिनी साराभाई, मालविका, ये आपके पद्मा सुब्रमण्यम, वेरी गुड छापना, पद्मा सुब्रमण्यम पूछूं आपसे, ये भी दोस्तों इसी डांस की है। एग्जाम के साथ तो बड़ा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, सारे के सारे ध्यान रखना, ठीक है। और मणिपुरी पूछूं आपसे, झावेरी बहन, झावेरी बहन छापना, झावेरी बहन आपके कौन, आपके मणिपुरी डांस की झावेरी बहन जो है, चार बहनें, बड़ा फेमस डांस है आपके मणिपुरी डांस झावेरी बहन, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। देखो आंसर हो गया हमारा कथक डांस। चार डांस मैंने एक क्वेश्चन में लिखा दिए, कोई दोबारा सवाल आएगा चार डांस का फिर और लिखा दूंगा, जिससे आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर नौ हो गया हमारा ना। क्वेश्चन नंबर दस, पहला पैरा एशियाड की मेजबानी निम्नलिखित में से किसने की? खाकी सीरीज मैंने फिर कह रहा हूं आपसे, आप एग्जाम देने जाओगे ना तो आपको सवाल आपको यहीं कहीं मिलेगा देखने को, ये मेरा वादा आपसे रहा। बस आपको पूरी शिद्दत से पचाने का आपके अंदर दम होना चाहिए, तब तो मजा है, ठीक है। चाहे तो दोस्तों आपको मैं सोच, अगर आप यकीन मानो मैं इसको ही है ना, यही आपके दस सवाल बना दूंगा ना। हाँ, मालविका किस डांस संबंधित है, इसके अलावा मृणालिनी साराभाई कौन सा डांस है, सोचिए आप, वैजयंती माला कौन सा डांस है, रुक्मणी देवी कौन सा डांस है, शोभा नायडू कौन सा डांस है, सितारा देवी डांस कौन सा है, बिरजू महाराज डांस कौन सा है, कुछ भी बना लो भाई साहब, जा क्या रहा दोस्तों बनाने में, एक सवाल में सारा कुछ मैंने आपको लिखा दिया यहाँ पर, ठीक है। देखो चार ऑप्शन यहाँ पर है, चार से कम से कम दस सवाल बना दूंगा, देखना। एथेंस पूछूं आपसे, अरे पहला ओलंपिक कहाँ हुआ सो, पहला ओलंपिक एथेंस में होता है, 1896 में हुआ छापना, पहला ओलंपिक जो है वो एथेंस में हुआ, ठीक है। बत्तीसवां कहाँ हुआ सो, बत्तीसवां छापना, ये टोक्यो के अंदर होता है बत्तीसवां, ठीक है। और 33 पूछूं आपसे कहां पर होने वाला है, चौबीस में होगा छापना, पेरिस में होगा, ठीक है। और 34 पूछूं कहां पर दोस्तों होने वाला है, ये आपका नोट करना, ये लॉस एंजल्स में होने वाला है। और 28 में होगा, ये भी आपको छापना है, ठीक है। 34 लॉस एंजल्स में होगा सो। और यहीं पर 2020 जो क्रिकेट है उसे शामिल कर लिया गया, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। तो पूछूं आपसे ओलंपिक पहला कहां हुआ, पहला आपके एथेंस में हुआ है, 1996 में हुआ है। बत्तीसवां टोक्यो में होता, तैंतीसवां पेरिस में होगा, चौबीस चौंतीसवां कहां पर होगा, लॉस एंजल्स में होने वाला है, अट्ठाईस के अंदर होगा। क्रिकेट को इसमें अभी हाल ही में शामिल कर लिया है, ठीक है। ये कहां से, ये कहां पर हुआ, ये बीस के अंदर हुआ है, ये भी आपको छापना है, ठीक है। ये ओलंपिक के बारे में आपके सामने। अगर आपसे पूछ ले दोस्तों, भारत पूछो छापना आपके, अरे भारत छापना सो पहला एशियन गेम्स छापना, पहला एशियन गेम्स जो है वो कब हुआ था, यह हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन के अंदर, और कहां हुआ था, सो भारत के अंदर होता है। पहला एशियन गेम्स कहां पर, भारत के अंदर होता है, उन्नीस सौ इक्यावन हुआ, ये आपको नोट करना है, ठीक है। अगर पूछूं आपसे इसके अलावा छापना सो, अरे नवा कहां हुआ, नवा भी भारत के अंदर होता है, 1982 के अंदर नवा हुआ, भारत के अंदर हुआ, ठीक है। अभी दोस्तों कहां पर हुआ है, अभी हाल ही में छापना सो, अभी हाल ही में उन्नीसवां एशियन गेम्स कहां हुआ है, उन्नीसवां एशियन गेम्स छापना, ये आपके चीन के अंदर हुआ है, नोट करना, ठीक है। उन्नीसवां चीन के आपके, और जो फोर्थ पैरा एशियन गेम्स है ये कहाँ हुआ, ये भी चीन में हुआ है, और यहीं पर पहला हुआ, यहीं पर पहला हुआ है, ये भी आपको छापना है। तो पहला और फोर्थ पैरा एशियन गेम्स चीन के अंदर हुआ है, ये आपको नोट करना है, ठीक है। हैमिल्टन पूछो रसगुल्ला आपसे, अरे यहाँ दोस्तों आपके यहाँ छापना सो, हैमिल्टन पूछे आपसे 1930, नोट करना सो, पहली बार कॉमनवेल्थ गेम्स है ना, पहली बार कॉमनवेल्थ जो गेम्स है वो यहां से होते हैं, हैमिल्टन में हुआ छापना, पहली बार कॉमनवेल्थ गेम्स हैमिल्टन में हुआ, ठीक है। और अभी दोस्तों हाल ही में बाईसवां पूछूं आपसे कहां पर हुआ है, यह हुआ बर्मिंघम, कहां हुआ, बर्मिंघम छापना सो, यहां बाईसवां हुआ है। और नेक्स्ट पूछेगा तो कहां पर, नेक्स्ट आपका ऑस्ट्रेलिया में होने वाला है, और कब दोस्तों होगा ये, ये 26 के अंदर होगा, ये भी आपको छापना है। बताओ सवाल कितने बने देखना। कॉमनवेल्थ गेम्स पूछे आपसे 1930 में पहली बार हुआ, कहां पर सो हैमिल्टन में हुआ छापना, और ये दे, ये स्थान कहां पर सो कनाडा के अंदर छापना स्थान है, नोट करना, ठीक है। और अभी बर्मिंघम में हुआ है, और अगला कहां पर होगा, अगला आपका ऑस्ट्रेलिया में होने वाला 26 में होगा। ये आपका कॉमनवेल्थ गेम्स आपके सामने यहाँ, ठीक है। यहाँ दोस्तों पूछूं आपसे एशियन गेम्स 19वां कहां पर हुआ, चीन में हुआ है। और अगला पूछूं आपसे, अगला छापना सो, अगला आइची जापान में होगा, ठीक है, आइची जापान अगला होगा, ठीक है। फोर्थ पैरा एशियन गेम्स चीन में हुआ है, और पहला भी दोस्तों यहीं पर हुआ है आपके एशियन गेम्स पहला और नवा भारत के अंदर हुआ है, पहला ओलंपिक एथेंस में हुआ है, बत्तीसवां टोक्यो में हुआ है, अगला आपके पेरिस में होगा, उससे अगला वाला लॉस एंजल्स में होगा। ये सारी कहानी नोट करना। हमारा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी चीन हमारा ठीक आंसर है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अभी दोस्तों चौथा, अभी कौन सा हुआ है, अभी हाल ही में जो फोर्थ एशियन गेम्स है वो अभी हाल ही में हुआ है, ठीक है। इसका शुभंकर पूछो क्या है, फई फ्री पक्षी छापना, ये इसका मैस्कोट है, क्या है सो, ये इसका मैस्कोट शुभंकर है, ठीक है। अगर आपसे पूछे भाई इसमें भारत की रैंक पूछूं आपसे कौन सी है, पांचवी रैंक भारत की छापना इसके अंदर, ठीक है। और पहले पर कौन सा, पहले पर चीन है। अब सुनना दोस्तों, भारत की रैंक पांचवी है, पदक पूछे कितने हैं, ट्रिपल वन। कभी कभी दोस्तों सवाल को घुमाने वाला, क्योंकि अभी हाल ही में हुआ इसलिए एग्जाम वाला आपसे पूछने वाला सवाल तो ये तय है। आपसे पूछेगा भाई गोल्ड कितने जीते, सिल्वर कितने जीते, ब्रॉन्ज कितने जीते, आप वो भी लिख लो, क्यों छोड़ो लिखना। उनतीस तो गोल्ड, कितने सौ, ट्वेंटी नाइन गोल्ड हो गए आपके, थर्टी वन सिल्वर है ना, बाकी क्या है सो, बाकी आपके ब्रॉन्ज चेक कर लेना कितने ब्रॉन्ज बचे हैं, बाकी ब्रॉन्ज है ना, ट्वेंटी नाइन गोल्ड है, थर्टी वन सिल्वर है, बाकी बचे हुए ब्रॉन्ज है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके सामने, बक्सर का युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व करने वाला कौन था? चार ऑप्शन है, चारों का पोस्टमार्टम करते हैं ढंग से। चार झंडू बाम आपके सामने है, झंडू बाम कौन वॉलिस, Zandu Balm Wellesley, Zandu Balm Hector Munro और झंडू बाम क्लाइव जो है, चार ऑप्शन आपके सामने आ चुके हैं, ठीक है। देखिएगा अगर आपसे पूछे दोस्तों, चार ऑप्शन है, पहले हम पढ़ते हैं कौन सा, हमारा सवाल जो बोल रहा है पहले वो पढ़ते हैं, ठीक है। याद करो दोस्तों तेईस जून, याद करो तेईस जून सेवनटीन फिफ्टी सेवन छापना सौ एक युद्ध हुआ था, कौन सा आपके, वॉर ऑफ प्लासी, प्लासी का युद्ध होता है। इसमें अंग्रेजों की तरफ से कौन था आपके छापना, ये थे क्लाइव भाई साहब। कौन सो, क्लाइव भाई साहब थे, उधर से बंगाल के नवाब थे और इधर क्लाइव भाई साहब थे। प्लासी का वॉर होता है। यहाँ दोस्तों, यहाँ मीर जाफर, सो मीर जाफर जो है आपके ये गद्दारी करता है छापना, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो 23 जनवरी की 23 जून की तारीख थी, 1757 का आपके वर्ष था, प्लासी का वॉर था, क्लाइव जो है ये आपकी लीडर था, ये आपको नोट करना है। मीर जाफर की गद्दारी होती है और यहाँ पर क्लाइव जो ईआईसी है वो जीत जाती है, ये आपको पता होगा, ठीक है। फिर दोस्तों इसके बाद छापना 1764 पूछूं आपसे, बक्सर का युद्ध होता है छापना, सो वॉर ऑफ बक्सर होता है, बिहार के अंदर स्थान है ये, ये वॉर होता है छापना। और दोस्तों इसमें इसमें आपके जो ईआईसी है छापना, उसका हेड कौन होता है आपके, उसमें हेड होता है हेक्टर मुनरो। कौन होता है, हेक्टर मुनरो साहब हेड होते हैं। और यहाँ पर ईआईसी तो विजय होता है। और इसके बाद, इसके बाद पूछूं आपसे, अगले साल जो है एक संधि होती है, इसका नाम क्या है, इलाहाबाद की संधि होती है, ये भी आपको नाम नोट करना है, ठीक है। तो कब होता है बक्सर का वॉर आपके 1764 के अंदर होता है। अगले साल संधि कौन सी होती है, इलाहाबाद संधि होती है। यहाँ पर कौन दोस्तों, हेक्टर मुनरो साहब थे। ऑप्शन नंबर सी हमारा ठीक आंसर हो गया है, हेक्टर मुनरो आपका ठीक आंसर है। अगर आपसे पूछ लूं यहाँ दोस्तों, क्लाइव पूछूं आपसे, पढ़ लिया हमने क्लाइव के बारे में पढ़ लिया, ठीक है। बंगाल के पहले, बंगाल के पहले गवर्नर कौन थे आपके, वो थे क्लाइव, ठीक है। बंगाल के फर्स्ट गवर्नर पूछूं आपसे, वो क्लाइव साहब है, ठीक है। बंगाल के फर्स्ट, अरे इनको लिख लो ना, छोड़ो क्यों, बंगाल के फर्स्ट, बंगाल के फर्स्ट गवर्नर जनरल पूछो कौन आपके, वो है आपके वॉरेन हेस्टिंग्स। कौन है? वॉरेन हेस्टिंग्स साहब जो है बंगाल के फर्स्ट जीजी है ना, जीजी बोले तो गवर्नर जनरल, ठीक है। अगर आपसे पूछे बंगाल, अगर आपसे पूछूं भारत के फर्स्ट, भारत के फर्स्ट जीजी कौन छाप रहे हो? भारत के फर्स्ट जीजी कौन आपके? विलियम बेंटिक साहब जो है भारत के फर्स्ट गवर्नर जनरल, ठीक है। और भारत के पहले वायसराय कौन आपके? वो है कैनिंग साहब। कौन है भारत के पहले वायसराय कौन है? वो झंडू बाम कैनिंग है। ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। ये चार क्वेश्चन भी आप ध्यान रखना, ठीक है। हमारा आंसर हो रहा है, हमारा आंसर ऑप्शन नंबर सी है। पर गुरुजी दो ऑप्शन और है यहाँ पर, कौन कौन से? कॉर्नवालिस और वेलेजली। आइए इन रसगुल्लों का भी पोस्टमार्टम करते हैं भाई साहब। एक है कॉर्नवालिस, कौन सा? एक है आपके कॉर्नवालिस और एक कौन है? एक है आपका वेलेजली। कौन है? वेलेजली, ठीक है। अगर आपसे पूछो दोस्तों आपसे सहायक संधि करने वाला कौन है आपके, वो है वेलेजली। कौन है? सहायक संधि पूछो करने वाला कौन? वेलेजली साहब छापना, सहायक संधि करने वाले वेलेजली। पहला क्वेश्चन, ठीक है। सेकंड पूछो आपसे, पहली बार लिखना 1798 सौ, रियासत कौन सी है? हैदराबाद। बहुत बार पूछता है आपसे, सहायक संधि पहली बार लिखना हैदराबाद के साथ होती है, 1798 के अंदर होती है, ये आपको नोट करना है। नोट करना महत्वपूर्ण सवाल आपके सामने पूछ सकता है, ठीक है। अगर दोस्तों पूछूं आपसे कौन वॉलिस पूछे आपसे, पुलिस का जनक कौन है आपके? कॉर्नवालिस, ठीक है। सिविल सर्विस पूछूं आपसे जनक कौन है, वो भी कॉर्नवालिस, ठीक है, ये भी कॉर्नवालिस हो गया, दो क्वेश्चन, ठीक है। और थर्ड छापना, थर्ड पूछूं आपसे लिखना, जो आपके स्थायी बंदोबस्त है, परमानेंट जो सेटलमेंट है आपके, इसको लाने वाला कौन था छापना, इसको लाने वाला भी कॉर्नवालिस था, 1793 आपको नोट करना है, ठीक है। ये सारी बातें एग्जाम में पूछता है आपसे, नोट कर लेना। पुलिस, सिविल सर्विस और स्थायी बंदोबस्त कॉर्नवालिस साहब का नाम ध्यान रखना है, ठीक है। अगर आपसे पूछे वेलेजली सहायक संधि पहला 1798 हैदराबाद के साथ होती है, ये भी यहां पर छाप लीजिए। अब हमारा सवाल पूरा हुआ यहां पर, ऑप्शन नंबर सी आपका ठीक आंसर है। इन सवालों को बनाने में रसगुल्ला इतना टाइम दोस्तों लगा है, ऑप्शन कौन से दूं आपको, मुद्दा इस बात का है कि एक सवाल में सारे सवाल लपेटने भी हैं, ऑप्शन देना बड़ा मुद्दा था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 आपके सामने है, निम्नलिखित में से किस भारतीय खिलाड़ी ने एस अगेंस्ट ओड्स शीर्षक से अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी? सवाल आपके सामने यहां पर यह हो गया ना, चार ऑप्शन और लिखे हुए हैं यहां पर। अरे याद करो भाई, Kapil Dev, Sania Mirza, gold, sorry Kapil Dev, Sania Mirza, golden girl, Milkha Singh, Mary Kom, चार ऑप्शन है, पांचों ऑप्शन के बारे में पढ़ लो, ठीक है। कपिल देव पूछो आपसे, इनकी दोस्तों कौन सी आपके छापना, इनकी है स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट लिखना, इनकी कौन सी है, इनकी है straight, straight from the heart, कौन सी है, स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट जो है वो इनकी ऑटोबायोग्राफी आपको नोट करना है, ठीक है। Straight from the heart Kapil Dev साहब की ऑटोबायोग्राफी, ठीक है। सानिया मिर्जा पूछूं आपसे, अरे इनकी कौन सी, तो इनकी है एस अगेंस्ट और छापना, Sania Mirza, option number B answer, ठीक है। गोल्डन गर्ल पूछूं आपसे तो ये पीटी उषा जी की, किसकी, ये पीटी उषा जो है इनकी पूछूं आपसे कौन सी है, गोल्डन गर्ल छापना। और अभी दोस्तों हाल ही में भारतीय ओलंपिक संघ की, ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष पूछे कौन है, वो पीटी उषा जी, आपको नाम नोट करना है, ठीक है। मिल्खा सिंह पूछूं आपसे, the race of my life ना, the race of my life, the race of my life पूछूं किसकी है, मिल्खा सिंह दोस्तों। और the test of my life, the test of my life पूछे किसकी है, ये रसगुल्ला छापना, ये है आपके युवराज सिंह, किसकी, युवराज सिंह छापना, the test of my life जो है युवराज सिंह की, ठीक है। The race of my life किसकी है, मिल्खा सिंह की है, अपने मिल्खू की है। और the test of my life किसकी है, युवराज सिंह की, आपको नोट करना है, ठीक है। और मैरी कॉम पूछूं आपसे, अनब्रेकेबल कौन सा, अनब्रेकेबल पूछे किसकी है, मैरी कॉम साहब की, मैरी कॉम जी की छापना, अनब्रेकेबल इनकी है मैरी कॉम जी की। हमारा आंसर क्या है, हमारा answer option number B Sania Mirza ठीक आंसर है। तीन चार दोस्तों और लिख लो, जब लिख ही रहे हो तो लिखिए। अरे प्लेइंग इट माई वे पूछे आपसे, सब जानते हैं, प्लेइंग इट माई वे पूछूं आपसे, यह किसकी है, सचिन साहब की है, आप सब जानते हो, ठीक है। अगर दोस्तों पूछूं आपसे 800 छापना किसकी है, मुथैया मुरलीधरन, अभी हाल ही में आई है, ठीक है, इसलिए लिखा रहा हूं आपको, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों पूछूं आपसे, इसके अलावा छापना सो, इसके अलावा बिलीव पूछूं किसकी है, बिलीव छापना किसकी है, बिलीव आपके, आपके सुरेश रैना साहब की बिलीव है, ठीक है, रैना की आपकी बिलीव है, ठीक है। A century is not enough, a century, a century is not enough पूछूं आपसे, a century is not enough छापना ये किसके रसगुल्ला, ये आपके सौरभ गांगुली साहब की है, ए सेंचुरी नॉट एनफ, ठीक है। और दोस्तों पूछूं आपसे शैन वॉन की कौन सी, बताओ शैन वॉन जो है इनकी कौन सी, ये आपको बताना है, ठीक है। बाकी लिख लीजिए, playing it my way 800, believe a century is not enough, Shane Warne की कौन सी वो आपको बताना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 13 देखिए, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 350 के, अब बताओ ये तो रसगुल्ला मैंने ऑप्शन जो है आपके बड़ा आसान कर दिया है, वरना ये सवाल जब आया होगा रसगुल्ला तो भाई साहब आपकी जमीन थर-थर कांप रही होगी। नो स्पिन लिखना, पहले आंसर लिख लो नो स्पिन, बाद में भूल जाऊंगा ना, लिखना नो स्पिन जो है इसकी ऑटोबायोग्राफी शैन वॉर्न साहब की, ठीक है। अब सुनिएगा, सवाल है भारतीय संविधान का अनुच्छेद 350 ख जो है 350 बी पूछे आपसे, यह संबंधित किससे है, ए बी सी डी चार ऑप्शन है। मैं जानता हूं आप आंसर ठीक कर दोगे, मुझे भली भांति परिचित हो आप, है ना, क्योंकि तीन ऑप्शन तो आप जानते हो नहीं, तो चौथा ऑप्शन ही होने वाला है, पर लिख लो कुछ बड़ी महत्वपूर्ण बात है। देखो संविधान में 22 भाग है, पर मेरे हिसाब से वर्तमान की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण जो भाग संविधान में इस समय जो एग्जाम में पूछता है आपसे कौन सा है, वो है भाग नंबर 17। लिखो इस बात को, भाग नंबर 17 जो है यह एग्जाम में इसको खूब पूछता है। लिखना, संघ की राजभाषा, ऑफिशियल लैंग्वेज ऑफ यूनियन, संघ की जो राजभाषा है छापना, ये भाग नंबर 17 है, ये आपको नोट करना है, बड़ा महत्वपूर्ण भाग है। आर्टिकल नंबर 343 से 351 जो है ये इसके अंदर छापना, आर्टिकल नंबर 343 से 351 जो है वो इसके अंदर, ठीक है। देखो आर्टिकल नंबर 343 महत्वपूर्ण, ठीक है, महत्वपूर्ण है। आर्टिकल नंबर 344 महत्वपूर्ण है, ठीक है। आर्टिकल नंबर 350 ए महत्वपूर्ण है। 35 बी तो आपके आंसर हो गया है भाषाई अल्पसंख्यक वाला 35 बी, ठीक है। और आर्टिकल नंबर 351 ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है, ठीक है। तो आर्टिकल 343 पूछूं आपसे, संघ की राजभाषा क्या होगी, इसके बारे में उल्लेख दोस्तों इस आर्टिकल में लिखा हुआ है, ठीक है। सेकंड पूछूं तो आपसे, इसके इसके लिए जो आयोग बनेगा उस आयोग की बात जो है वो यहाँ पर, ठीक है भाई। राजभाषा क्या होने वाली है, संबंधित जो आयोग बनेगा उसकी बात आर्टिकल नंबर 344 के अंदर, ठीक है। 350 से ये पूछूं आपसे, जो आपके मातृ जो भाषा है इसके बारे में उल्लेख छापना कहां पर है, आर्टिकल नंबर 35 ए के बारे में, ठीक है। और हिंदी का विकास करने के बारे में कौन सा आर्टिकल है, वो आर्टिकल नंबर 351 है। आजकल सवाल इनमें से खूब पूछ रहा है आपसे, ना। आजकल दोस्तों आपसे ये नहीं पूछ रहा कि आर्टिकल 17 में क्या लिखा हुआ है, नहीं पूछ रहा। आजकल ये पूछ रहा है 343, 344, 350 ए, 350 बी, आर्टिकल नंबर 351, ये 5-6 आर्टिकल आपको नोट करना है, ठीक है। चलिए हमारा आंसर हो गया है ऑप्शन नंबर 1 हमारा आंसर हो गया है। अब सुनिए दोस्तों, अगर पूछूं आपसे वित्त आयोग पूछे दोस्तों आपसे, अरे याद करो आर्टिकल नंबर 280 कौन सा है, आर्टिकल नंबर 280 आपका वित्त आयोग हो गया, ठीक है। अरे बताओ रसगुल्ला, पहला वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे, केसी नियोगी पहले के अध्यक्ष थे, और अभी के दोस्तों कौन आपके 15वें के छापना कौन है, नंद किशोर सिंह 15 के हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एन के सिंह 15 के हो गए और केसी नियोगी साहब पहले के, आपको नोट करना है। गुरुजी ठीक बात है, 350 नहीं 350 ए लिखना ना, ये 350 ए और बी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। यूपीएससी पूछूं आपसे, आर्टिकल नंबर 315 छापना आपके यूपीएससी, और आयोग कौन सा हो गया, ली आयोग की सिफारिश पर बनता है, ये भी आपको छापना है, ठीक है। ली कमीशन की सिफारिश होती है और आपके यूपीएससी आता है, ये आपको नोट करना है, ठीक है। अगर पूछूं आपसे निर्वाचन कमीशन पूछूं आपसे, याद करो, अरे इलेक्शन कमीशन आर्टिकल नंबर 324, ठीक है, कब स्थापना होती है, 25 जनवरी 1950 को स्थापना होती है, और इस तारीख को छापना कौन सा डे होता है, वोटर्स डे होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर पूछूं रसगुल्ला आपसे, पहले मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे छापना? सुकुमार सेन पहले थे, ठीक है। अगर पूछे आपसे पहली महिला पूछूं आपसे, अरे पहली महिला छापना तो पहली महिला रमा देवी है ना, पहली महिला कौन है? रमा देवी छापना पहली महिला, ठीक है। और वर्तमान पूछूं आपसे कौन है? राजीव कुमार वर्तमान, कौन है? राजीव कुमार छापना तो वर्तमान है। और सो अभी हाल ही में सी विजिल ऐप पूछे आपसे, इसको लॉन्च करने वाले कौन छापना? इसको लॉन्च करने वाला भी इलेक्शन कमीशन हो गया है, सी विजिल ऐप, ठीक है। अभी दो सवाल और बाकी है ना, दो सवाल अभी और बाकी है। हमारा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर एक हमारा ठीक आंसर हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 14, योद्धाओं की जीत का जश्न मनाने के लिए घोड़ा मोदनी नृत्य जो है भारत के किस राज्य में संबंधित छापना? सो घोड़ा मोदनी नृत्य पूछूं आपसे, राज्य कौन सा है? ए बी सी डी चार राज्य आपके सामने, ठीक है। देखिए सो राज्य पूछे आपसे कौन सा है, राज्य हो गया गोवा, कौन सा? सो गोवा हो गया। गोवा के बारे में सभी बातें आप छाप लो मेरे साथ में, गोवा आया है तो बहुत सारे सवाल देकर जाएगा, ठीक है। देखना गोवा पूछूं आपसे, पहली बात किसके अधीन? सो पुर्तगाल के अधीन, ठीक है। किसके अधीन था? पुर्तगाल के अधीन था छापना। गोवा को राजधानी पूछूं आपसे बनाने वाला कौन दोस्तों आपके? नीनो डी कुन्ना छापना, पुर्तगाली था आपके, ये इसने राजधानी बनाया इसको, ठीक है। पुर्तगाली ने राजधानी किसने बनाया? नीनो डी कुन्ना ने बनाया, नोट करना, ठीक है। तो गोवा को राजधानी बनाने वाला कौन है? नीनो डी कुन्ना साहब राजधानी बनाने वाले, ठीक है। अगर आपसे पूछे भाई गोवा को दोस्तों हमने 1961 छापना ऑपरेशन विजय चलाया दोस्तों, और इसके द्वारा हमने इसे आजाद करवा दिया, ठीक है। गोवा स्टेट कब बना दोस्तों? ये बनता है आपके 30 मई 1987 को गोवा बन गया स्टेट, ठीक है। कब बना आपके? 30 मई 1987 को गोवा आपका स्टेट बन गया, ठीक है। अगर पूछूं आपसे, अगर आपसे पूछे भाई गोवा जो है सो यहाँ विधानसभा की सीट कितनी आपके? 40 सीट छापना विधानसभा की यहाँ पर है। यह दोस्तों यह आपके क्षेत्रफल के हिसाब से भारत का सबसे छोटा राज्य है, ये भी आपको छापना है, ठीक है। यहाँ पूछूं आपसे मुख्यमंत्री कौन सा आपके? प्रमोद सावंत साहब यहाँ पर मुख्यमंत्री हैं, इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री हो गए यहाँ के, ये भी आप छाप लीजिए, ठीक है। अगर दोस्तों आपसे पूछे यहाँ पर सिग्मो फेस्टिवल पूछूं आपसे, सिग्मो फेस्टिवल और रसगुल्ला साओ जोजोआ कौन सा है? साओ जोजोआ फेस्टिवल छापना, ये दोनों फेस्टिवल यहाँ पर होते हैं, ठीक है। सिग्मो फेस्टिवल यहीं का है आपके, साओ जोजोआ फेस्टिवल पूछो आपसे वो भी रसगुल्ला यहीं का आके छापना। और यहाँ की दो नदी नोट करना, यहाँ की तो एक नदी कौन सी आपके, एक नदी यहाँ की कौन सी होगी आपके? जुआरी नदी, कौन सी है? जुआरी रिवर आपके। इस नदी के किनारे कौन दोस्तों आपके? इसके किनारे पर मार्मुगांव, मार्मुगांव जो पोर्ट बंदरगाह है वो किनारे पर इसके छापना, ठीक है। तो जुआरी नदी हो गई एक आपके, एक कौन सी हो गई? जुआरी रिवर छापना, एक रिवर हो गई जुआरी रिवर, ठीक है। एक हो गई आपके मंडोवी रिवर, है ना, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो जुआरी रिवर, मंडोवी रिवर कहाँ पर है? ये गोवा के अंदर है। मार्मुगांव पोर्ट कहाँ से? गोवा के अंदर हो गया है। और छापना सो और आपके घोड़ा मोदनी डांस आपके एक, इसके अलावा इसके अलावा छापना तीन डांस और लिख लो यहीं का ना, एक देखनी डांस है ना, देखनी या फिर देखनी है ना, कुछ भी लिखना, देखनी या फिर देखनी डांस कहाँ का है, वो भी यहीं का है, ठीक है। देखनी डांस गोवा का, देखनी डांस गोवा का, ठीक है। और सो एक पूछूं आपसे सामने, एक आपके ढोला डांस, ये भी कहाँ का है, गोवा का, ठीक है। ढोला डांस छापना ये भी गोवा का है ना, नृत्य छापना ये भी गोवा का हो गया, ठीक है। तो देखनी डांस गोवा का, देखनी डांस गोवा का, ढोला डांस गोवा का, फुगड़ी डांस पूछूं आपसे, फुगड़ी भी गोवा का है, तो लिखना ये तीनों डांस गोवा के हैं और ये डांस भी गोवा का हो गया। Option number D answer Goa आपका ठीक आंसर, ठीक है। देखनी, ढोला, फुगड़ी तीनों डांस गोवा के हैं, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। हमारा दोस्तों यहाँ पर आपके जम्मू कश्मीर लिखना आपके, अगर पूछूं आपसे रऊफ डांस, रऊफ डांस कहाँ का है, ये आपके जम्मू कश्मीर छापना रऊफ डांस, ठीक है। महाराष्ट्र पूछूं आपसे लिखना, अरे महाराष्ट्र तमाशा पूछे आपसे, तमाशा और लावणी डांस कहाँ का है छापना, वो आपके महाराष्ट्र, ठीक है। तमाशा लावणी कहाँ का, महाराष्ट्र का हो गया, ये भी आपको ध्यान रखना है ना। हाँ देखनी दखनी कुछ भी बोल दीजिए ना, देखनी दखनी बोल दीजिए, ढोला डांस बोल दीजिए, फुगड़ी डांस बोल दीजिए, तीनों फेमस है कहाँ के, गोवा के। ऑप्शन नंबर डी आपका ठीक आंसर, गोवा ठीक आंसर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए ना, संस्कृत कवि हरिसेन ने किस राजा के सम्मान और प्रशंसा में प्रयाग प्रशस्ति जो है इसकी रचना करी है। चार ऑप्शन आपके सामने यहाँ पर, लावणी, लावणी, ठीक है। देखो आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी, तो आंसर हो गया है समुद्रगुप्त आपका ठीक आंसर है। इसे हम क्या बोलते हैं, इसे भारत का नेपोलियन बोलते हैं, आप जानते होंगे दोस्तों, इन्हें क्या बोलते हैं, इन्हें भारत का नेपोलियन बोलते हैं, ये आपने पढ़ा भी होगा, ठीक है। अब सुनिए यहां दोस्तों ऑप्शन कौन कौन आपके, कृष्ण देव रॉय ऑप्शन में, जो कि बड़ा महत्वपूर्ण ऑप्शन छापना। अगर पूछूं आपसे यह कौन सा साम्राज्य छापना, विजयनगर दोस्तों यहाँ पर थे लिखना, यहाँ के थे आपके, और यहाँ के तुलुव वंश, बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, कृष्णदेव रॉय का वंश कौन सा है, तुलुव वंश छापना, ये इसका वंश है, ठीक है। तुलुव वंश हो गया किसका, इनका वंश हो गया तुलुव वंश, नोट करना। हाँ रसगुल्ला वीणा वादक, वेरी गुड है ना, वीणा वादक छापना आप जानते हो, ठीक है, नोट करना। इनका वंश कौन सा है, तुलुव वंश है। एग्जाम के लिए बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, कृष्णदेव रॉय का वंश कौन सा, तुलुव वंश छापना इनका वंश, ठीक है। और पूछूं आपसे साम्राज्य तो कौन सा आपके, विजयनगर हो गया। इसके संस्थापक कौन थे, हरिहर बुक्का साहब संस्थापक थे, और राजधानी क्या थी इसकी, हम्पी राजधानी है, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। अब सुनिए दोस्तों, यहाँ कौन थे आपके, यहाँ पर अष्ट दिग्गज थे। कौन थे यहाँ दोस्तों, यहाँ अष्ट दिग्गज थे। अष्ट प्रधान पूछो कहाँ थे, वो रसगुल्ला कहाँ थे आपके, वो थे हमारे छत्रपति शिवाजी के, वहां पर कौन थे, अष्ट प्रधान थे ना, वहां थे अष्ट प्रधान। और यहाँ कौन दोस्तों, यहाँ पर कौन आपके, यहाँ अष्ट दिग्गज है, नोट करना। अष्ट दिग्गज पूछो आपसे वो यहाँ पर है, और अष्ट प्रधान पूछे कहाँ पर है, वो यहाँ पर थे, ये आपको नोट करना है, ठीक है। अगर आपसे पूछे दोस्तों इनकी बड़ी फेमस बुक कौन सी छापना, अरे बुक कौन सी आपके, उसका नाम है आमुक्त माल्यदा। कौन सी है, आमुक्त माल्यदा छापना, ये इनकी सो यह इनकी फेमस बुक है। और तेलुगु भाषा, कौन सी भाषा है सो? तेलुगु जो भाषा है इसमें लिखी गई पुस्तक है, ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है। तो इनके बारे में चार पॉइंट लिख लीजिए, एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण सवाल है कृष्ण देवराय आपके लिए, ठीक है। अगर आपसे पूछो सूर्यवर्मन सेकंड सो, इनके बारे में लास्ट और लिख लीजिए। अगर पूछे आपसे, अगर दोस्तों पूछो आपसे सूर्यवर्मन सेकंड, क्या पूछा आपसे? सूर्यवर्मन सेकंड पूछो छापना। पहली बात दोस्तों कहा, पहली बात छापना, पहली बात इन्होंने कंबोडिया का कौन सा, कंबोडिया का अंकोर वाट का मंदिर, कौन सा? कंबोडिया का जो अंकोर वाट का जो मंदिर है, अंकोर वाट का जो मंदिर है उसका निर्माण कराने वाले कौन थे? सूर्यवर्मन सेकंड थे। और सो खेमर वंश, कौन सा वंश है? खेमर वंश संबंधित छापना, खेमर वंश संबंधित है ये। और ये अंकोर वाट का मंदिर छापना, अभी हाल ही में इसको आठवां अजूबा घोषित किया गया है। भगवान विष्णु का मंदिर, सो भगवान विष्णु का मंदिर छापना ये, और खेमर वंश से संबंधित है सूर्यवर्मन सेकंड, कंबोडिया के अंदर अंकोर वाट का मंदिर उन्होंने बनवाया था। ये सवाल 15 सवाल मैंने कराए आपको, 15 के अंदर कितने सवाल कराए वो आप तय कर लेना। और सो इसके अलावा, इसके अलावा देखना आपके, इसके अलावा जो है एक आपके करंट अफेयर्स का महा एपिसोड जो है वो 31 को आपका आने वाला है। एक घंटे रखूंगा क्लास, चिंता ना करें, आज थोड़ा ज्यादा हो गया कोई बात नहीं है ना भाई, आपको ही तो पढ़ा रहा हूँ यार, ऐसा तो नहीं कर रहा कि बातचीत कर रहा हूँ, पढ़ा ही तो रहा था आपको, आपको ही तो पढ़ा रहा हूँ रसगुल्ला, है ना। देखिएगा 31 तारीख को नोट करना आप सभी लोग जो है, 31 तारीख को सुबह साढ़े छह बजे करंट अफेयर्स का महा एपिसोड आने वाला है, जिसमें जनवरी से स्टार्ट करूंगा, दिसंबर तक जाने वाला हूँ, पूरा करंट अफेयर्स पढ़ाने वाला हूँ, एक क्लास, सिंगल क्लास मैं कह रहा हूँ। इसके अलावा अगर करंट अफेयर्स पढ़ना हो ना, आपको रिवाइज करना हो तो इस क्लास को बार बार रिवाइज करना। सिंगल क्लास आएगी 31 तारीख को, साल का अंत कीजिए मेरे साथ में आप। 31 दिसंबर सुबह साढ़े छह बजे मैं आपके सामने आने वाला हूं और 11-12 बजे तक क्लास चलने वाली है। और आपके लिए यहाँ पर जो ब्रह्मास्त्र बैच स्टार्ट होने वाला है उसकी जो छूट रहेगी, जो स्पेशल ऑफर रहने वाला है, वो भी आपका उसी टाइम रहने वाला है, ठीक है। नोट कर लेना, ब्रह्मास्त्र जो और नया बैच आ रहा है आपका, तिरंगा बैच जो आ रहा है, ब्रह्मास्त्र तिरंगा दो बैच आ रहे हैं, ठीक है। हाँ, ब्रह्मास्त्र तिरंगा दो बैच आ रहे हैं आपके, उसका जो छूट रहेगा, ऑफर जो है वो भी इसी तारीख को रहेगा, ये भी आपको ध्यान है। साढ़े सात सौ सवाल पढ़ा दिए, कोई बात नहीं। एक SSC GD की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो 1 जनवरी से एक एमसीक्यू बैच स्टार्ट हो रहा है आपके लिए, लाइव फ्रॉम स्टूडियो बैच रहने वाला है, एमसीक्यू बैच रहेगा, 45 डेज का बैच रहने वाला है, 45 डेज रहेगा, 220 घंटे का कोर्स होने वाला है इसके अंदर, और 10 मॉडल पेपर रहने वाले। इसकी कीमत जो है 499 कीमत रहेगी इसकी। अगर आपको प्रैक्टिस करना हो तो आप कर सकते हैं, यहाँ पर इस बैच के अंदर आपके सामने स्टार्ट हो रहा है, उत्कर्ष ऐप पर आपको ये बैच मिल जाएगा, ठीक है। बाकी बताइए आपके क्या हालचाल है, कोई सवाल ववाल हो आपको बताइए। सुबह साढ़े छह बजे तो आना ही है आपको ना।
गुरुजी इस क्लास को डेली कर दो, डेली कर दे इस क्लास को, बताओ डेली झेल लोगे तुम मेरे को? अगर मैंने डेली कर दी ये क्लास तो भाई साहब यकीन मानना जीके की तो जो हालत खराब होगी ना, बहुत गंदी वाली खराब होगी अगर मैंने डेली कर दी तो। चंद्रमुखी भी भरतनाट्यम की है, वेरी गुड है ना, बिल्कुल सही बात है। देखो बहुत सारे हैं ना, ऐसा नहीं है कि जो मैंने लिखा है वही है, कभी और सवाल आएगा तो वो आगे बढ़ाऊंगा। डेली कर दे, डेली झेल लोगे तुम? चलो डेली झेलने वाले कमेंट करना नीचे कमेंट बॉक्स में, डेली झेलने वाले कमेंट करना कमेंट बॉक्स में। अगर आप कहोगे तो, अगर आप कहोगे तो 45 मिनट की डेली कर देंगे, ठीक है। अगर आप झेल पाओगे तो 45 मिनट की क्लास डेली कर देंगे, अगर आप झेल पाओगे तो, है ना, क्योंकि मुझे पचाने के लिए बड़ा दम चाहिए ना। इस क्लास को अगर आप चाहो ना तो यूट्यूब पर आप 10 घंटे में पढ़ सकते हो, इतना कंटेंट है इस क्लास के अंदर। आपने महसूस किया होगा ना, पर मैं थोड़ा पागल टाइप का इंसान हूँ, तो मैं ये सोचता हूँ, यूट्यूब पर जब मैं आया था ना रसगुल्ला, तो मैं सोच कर आया था कि यार चाहे यूट्यूब की फ्री क्लास हो पर कंटेंट आपको पूरा दूंगा, ये सोच कर आया था पहले से ही बात, 4 साल पहले की बात है कि कंटेंट पूरा दूंगा आपको, चाहे सुबह वाली क्लास देखना आप मेरी, चाहे अभी देखना, आपको कंटेंट की भरमार मिलेगी, है ना, दोनों time. Content plus revision plus motivation, यही मेरा मूल उद्देश्य है और इसीलिए मैं यूट्यूब के ऊपर हूँ। चलिए, तो अगर आप डेली झेल पाओगे तो मैं आपको डेली लेकर आ जाऊंगा क्लास, कोई बड़ी बात नहीं है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, ठीक है। सवाल तो एक बहाना होता है, मुझे उसके आसपास सवाल बुनने होते हैं ना। सवाल तो रसगुल्ला बहाना है, ठीक है, बनाने का। सवाल तो ये बहाने है ना, ये सवाल तो आपके सामने बहाने है मेरे सामने, ठीक है। ये सवाल तो बहाना था, मुझे ये सारा कंटेंट पढ़ाना था आपको, ठीक है। ये सवाल तो बहाना गोवा पढ़ाना था इसके अंदर, है ना आपको। ये सवाल तो बहाना है, बाकी ये सारी बातें लिखानी है आपको, ठीक है। ये सारी बातें लिखानी थी इसलिए पढ़ाया मैंने ना। बाकी अगर आप डेली कहोगे तो डेली लेकर आ जाऊंगा, ठीक है। चलो ध्यान रखना अपना, खुश रहना, ऑल द बेस्ट. इकतीस तारीख को आपसे मुलाकात होगी सुबह साढ़े छः बजे। इकतीस तारीख को साढ़े छः बजे तैयार रहना। एक दिन आप मुझे दीजिए, मैं आपको उस दिन इतना कुछ देने वाला हूँ, यकीन मानना जो उस दिन मेरे साथ होगा वो बहुत कुछ लेकर जाने वाला है। तो आपकी समस्या तो रहती है ना, ये डांस कहाँ से पढ़ें, नृत्य कहाँ से पढ़ें, ये कहाँ से पढ़ें, ये पढ़ने का तरीका आपके सामने आने वाला है। इकतीस तारीख को सुबह साढ़े छः बजे आपसे मुलाकात होगी। चलिए ध्यान रखना अपना, ऑल द बेस्ट आप सभी को, जय हिंद, थैंक यू.